शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें वीडियो जब बिएकन को दिए और इफाद का न वीडियोज के लाइकन कीजिए और लूलें guy y तुम रोज आलारम खुद को जगाने के लिए लगाते हूं अब इसके बजने से पहले ही उड़ जाते हूं ऐसे लगता है कि यह आपको जगाने के लिए बलके आप इसको जगाते ही मेरी प्यारी अर्धंगनी जी मैं वक्त की बहुत कभ़र करता हूं जो इसान वक्त की गदर नहीं करता व्कत उसकी पहुता है तसम्झे रवी उड़ गया कि नहीं तुम्हारे तब यत तो ठीक है न और फार चीन प्रबद तबी मतलब ते तुमने कभी घर के बारे में कुछ नहीं पूछ रहा है आज अचाने क्रावी के उठने के बारे में पूछ रही हो तो अजिब सा तो लगेगा ना अरे बाबा ये बात नहीं है तुम क्या समझती हो मुझे तुम लोगों को चिंता नहीं है है मन में है लेकिन चिंता को मन से जबान पुरनाने का वक्त नही अब भी वक्त नहीं है क्या है कि नदी के नारे काम चल रहा है काम शुरू करवा दूंगा आज तो मुझे कुछ कह कर जाते ही आज नहीं कहेंगे अरे भाई जल्दी बताओ क्या कर जाता हूं मेरे बास वक्त नहीं है आप पिछले जन्य में घड़ी तो नहीं थी बात बात में वक्त अरे बाबाद चल लिए बाते करने का सुबह सुबह मौका मिलता है आज वो भी भूल गए यहीं कहते हैं कि इस सुबह का नाश्टा कहां बेजो दोपेर का खाना कहां बेजो ऐसा करो नाश्टा नदीपर विजया देना और साथ में बदलने के लिए कपड़े भी और दोपेर का खाना पंचाइट के तरफ ठीक है रात का खाना रात का खाना पत्नी के साथ अरे तुम यहां क्या करे हो अरे अपने भावी के लिए गरवागरम मसाले वाली चाय बना रहा है हत मैं बनाती है अरे भावी के हाथों की चाय तो रोज पिते है एक दिन दे बार के हाथों की भी चाय पिके देखो अच्छा ये बता तुम इतने खुश क्यों हो भावी मैं क्या बताओं आज पहली बार भाभी को इतने प्यार से हस हसकнал बाते करते देखा जुआ करे तो इतने जोर जोर से हस हसकर मेरे बारे में बाते कर रहे थे आतिको की बात करना के चिज हो यह बात इमें भावी पहले तो निकलने दो हाँ निकलने के बाद क्या इरदा है है तुम और भाईया पक्का करोगे उसी को पक्का करना ही मेरा इराद यह क्या बात हुए जे मेरे भावी की आशाएं लक्षमी मा का बर्दान है मेरा मुकदर तो तुम दोनों नहीं लिखा है पिर मैं कुन होता हूं अपने बारे में सुचने वाला लेकिन भावी जब मुझे बहुत गुस्सा आता है तब अपना सर खुम जाता है गुसा किस बात का गुसा यही कि अपने भाईया सोशल वाक समाज सुधार में लगे रहते औरों के दामन में सुख डालते डालते इतने ठक जाते हैं कि जब घर वापस लोडते हैं मेरी भावी का ही दामन खाली रह जाता है और यह मुझे अच्छा नहीं लगा कौन के ढाल है उन्हें मेरे परवा कि मुझ्हें जयदा भाकिश आली औरत इस अंसर में कोई हो सकती है क्या है जिसका लक्ष्मी जैसा देवर हो राम जैसा पति हो सुंह औरी मेरी मेरे जोटी से दुनिए सुर्ख से सुन्दर है जिल स्थेफाने का कि धुछ एगा למצदानी लगाने कील Sh情 ऐसाओर में वछें का फ्र Lim झाल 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 आज बरसों के इंतजार के बाद तुने मेरे सपनों को सचाई की शकल दिखा दी तुने मेरी जिन्दकी का सबसे बड़ा आर्मान फूरा कर दिया पास हो गया मेरे भाई पाजी तुप पास हो गया देश.. जैसे जिंदगी के इम्तिहान में और पिता जी को दिय वे बचन के इम्तिहान में में पास हो गया इस खुशिय के मौकर पर तेरी लेग तोफल आयो Come man, चल You're Great, You're Great जब दुका ने कोई पागल कुतों का अस्पाल नहीं है, जो लोग बड़ी बोतल एलीनी का तेल भी लिया चलो चलो जब खुला जाथ मिलावत राम जी सरकार ने हम लोग के हिस्से की शकर आपके पास भेजिए बेजिए बहुता हो कब भेजिए जो बेजी थी वा पिछली दिवाली पे ख़तम हो गई मिलावत राम जी हर को जानता है शकर का कोटा आपके घर मैं रख खाए मने भाकर वो कोटा को धा को हराम का कोर नहीं है मजबूरी नहीं जरूरी ए गड़वाई के रही जमाने में तेरो शकर देना वह भी मीठी मेवाला आदा इसके किलो शकर बान के ते सुफ़ाइद वाली मीठी वाली काले भाव में ये तेरे बापका माले क्या पानी निकाले अरे नुबर करो ना मुझे पाँ भाइन पांड अब एक घुन की तरह के हूं में पिसने वाले गठे इस बीस रुपय में तेरे को पांच किलो आटा चाहिए अब ए आटे का फोडू नहीं मिलेगा चला दूसरे नमर किसका आगया अचा ठीक है एलो पांच रुपया लेकिन याद रखना एक ना एक न तुम्हारा यह जुम एक नगे जाने वाली नहीं है? तो बिल्माबाब का गड़र में पड़ा हुआ था इसना लावारी सा कि तेरे को यतीम घाने वाले भरते नहीं करें तेरी रिच्दार कहां से आई यह मेरे दूर के नजदी के रिष्टे की रिष्टेदार है यह रात को अंदेरे मामानुक बोला मजे डाल दे जिए अच्छा यह रिष्टे आपने अपने बाप से कुछ कहा और नहीं तो क्या आपने बाप से कुछ कहा यह चकर है गारी के तांकी में पैट्रोल की जगा में नक वरेंगा मेरी टाके में क्या भरा है वो तो बाद में बताऊंगा लेकिन जो तुम्हारी गोज में धरा है उससे तो पहले हटाओ या धरा है एक तो लोगों को डराते उपर से जबान चलाते हो वह चिरे और तुम बढ़ापे के सिन पर जबानी का पोस्टर चिपकाते हो कही तुमार मार के फटे हुए पोस्टर की तरह दिवारते चिपका देगे ये बेचारी तो घबरा कैसी मेरे गोज में गर गई थी जब कोई गोज में गिर जाता तो उसको निकाल भी दिया जाता तुम्हारी गोज कोई गाव का तालाब है इसमें कोई जानमर गिर जा तो घंटा भर ल जानमर गाव कि अधार भागवान ने दो टांगे दी है एक टांग पर को उचल रही हो क्या भीग मंगने की प्रेक्टिस कर रही हो अरे हट लिखने रहा क्या आखी शेर छोड़के आया है अजी नहीं शेर से आखे भी साथ लाया हूं और आते हुए एक नया खेल भी सिखक कर देखो सारी जिंदगी खुशी के मारे उचलती रहोगी कौन सा खेल मैं बगार चुए बगार हाद लगाए किसी की भी पपी ले सकता हूं अरे चल चल फट मा कसम जूट बोलू तो तुम्हारा मूग काला चल एक शर्ट लगाते अगर मैंने बिना चुए पपी लेली तो तुम मुझे सिर्फ दस रुपए देना और अगर मैंने चुलिया तो मैं तुम्हे सौ रुपए जुर्माना दूँगा चलो लगी अरे सोच क्या रही हो भीकारी के खंदान से आ रही हो क्या दस रुपए नहीं है शर्ट लगाने के लिए अरे बड़ा आया पैसे वाला चल लग गई आ यह हुई ना बाद अब देखो मेरा कमाल माप करना मैंनो तुम्हाद लगा गर पपी लेली मैं तो सो रुपया हार गया अज मेरा दीन ही खराब है मैं चीत गई मैं चीत गई अरे क्या चीत गई उसने तो सरी बादात है चुमन ले लिया चार सो बीस वरे भी तुछ नहीं चुछ अबे ओ बतक के बासी बदबूत आरंडे जल्दी बंद कर कर रहा हूं क्यों चिला रहे हो कल रामदास के बच्चे का नामकरन संसकार है मुझे काफी मिलावट करनी है जल्दी बंद कर करता हूं करता हूं अरो पहलवान मेंना मतलब भागयवान जल्दी आओ अरे क्यों चिल ला रहे हो आ रहे हूं क्या चावल की गोनी की तरह मठक तीवी चलिया रही है इतना अलाज मेरी दुकान में नीज इतना इसमें बढ़ा हुआ है और यह क्या है मुंफली का तेल मुं मैं समझा पुलीस आगी पुलीस अबैसे बोल मैं तो बालती भर के गोन हलक मुंडेल दूँगा मगर जी बिला क्या रहे हो अब तेल के तेल में मुंफली का तेल मिला रहा हूं सत्या नाश अगर ऐसे ही मिलावट करते रहे मिलावट राम जी तो एक दिन आपके धंदे का कि आपके तेल में मुंफली का तेल मिलावट करता हूं कि में दुनिया के खाने में मिलावट करता हूं उपर वाले तकदीर में यह मिलावट कर दिये मैं और यह बाबा मैं उलत की दाल में काली मिट्टी माग रहा हूं अब किया तुम को गोनी में गुजर दूँ अरे शेडी क्यों अपना दीवाला निकालने पर तुले हूँ क्यों आपके तोडब हूं प्ता प्ता जी अब बस करो बस करो यह दिनो आप सेमा कर रहे हूं मैं लिख कर देती हूँ ये पैसे आपके किसी काम नहीं आएगा भगवान न करें आपका भी बिमार पढ़ गए तो इस पैसे से जो दवा मंगवाओगी दवा भी मिलावट वाली ही होगी अबे हट रिश्वत और मिलावट तो संसार की सजावट है भगवान ने बें इनसान को शुद कहां पैदा किया हवा आप पानी और आत्मा की जब मिलावट की तब जाकर इनसान को पैदा किया अरे जब उपर वाला मिलावट कर सकता है तो मुझको मिलावट से मिलावट करने वाली तू कोन होती है अच्छा अगर ऐसा है तो दुकान बंद करके मिलावट करने की क्या जुरूरत है खोलो दुकान दिखाओ सबको कि तुम कोई चोड़ी नहीं कर रहे है भगवान के रास्ते पर अरे देखो बंदर लेखा इस लड़की ने मेरा जीना मुश्कित कर दिया है कोई अच्छा सा लगा देखके इसके हाथ मिले करके इस घर से रवाना करो तब मेरे सीने के कलेजे में इस मेरा अलकी सांस की उपाल आएगी लड़का धूमने चले और शागल मना रखी है अरे शादी करने जा रहे हो के फासी पर चड़ने जा रहे हूं आपने बाप की मेंटों का अच्छा बदला दे रहे हो यारी के मेरी आशओं का खून करके अपनी पसंद की लड़की से शादी कर रहे हो आपने अपने बेटों को उसकी पसंद की शादी से रोका तो मजबूरान उसे यह कदम उठाना पड़ा अरे मैं पूछता हूँ तुम का रोते हो बीच में चम्चाह लाने वारे हैं यह मेरा बेटा है मेरी जायदात है जब से यह अपनी मां के पेट में था तब से आज तक मनिस पर पूरे एक लाख रपाय खर्चे हैं और मुझे यह जरी के ऐसी बहुँ चाहिए जो अपने देज सब्सक्राइब के साथ सब्सक्राइब कर आए और यह गदे का बच्चा फ्री फंड का मालू खाकर ला रहा है माफी मांगता हुए आर्स करता हूं चाचा जी आप काकाश कुछ जबर्दस्ती नहीं ले जा सकते यह शादी तो जरूर होगी जानी के धंकी अब ही बताता हू अरे कुलू, बिलू, रंगा, विक्कू, जगू, मोती अरे गिले कफणे की तरह ले चोटोलो सॉले को जानो मुझे नहीं उसे उल्लू के बच्टो जाओ हृ युझे र में झाना ृ जपट अरे और करेओर लुझे अашएके अबЗ kali लुझे मारी sound अबरे चैन, भाली बतली, बतलoka अरे 취सले, नहीं जाओ है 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 इस पहले के भती जी के हाथ आप पर उठ जाए यानि के आपके चेहरे का नक्षा बदल जाए आप यहां से फूट लीजिए पिछ एड़ रभी यह क्या बत्मीजी है मैं तो बत्मीज से पेश आ रहा था जब बत्मीजी की शुरुवात इन्हों ने की तो मुझे मजबुराण जवाद देना पड़ा पहले हुआ यह बताओ पन्ना लाजी का बेड़ा प्रकाश दुलारी से प्रेम करता है एक दुझे से शादी करना चाहते हैं लेकिन जनाब को तो देहच का लालच है लाहौल वाला कुवत आज के दौर में भी अपनी आलाद का सौदा करने वाले मौजूद है दुलारी जी क्या तुन्हें अपनी मा से इजाज़त और आशिरवात लिया जी हां प्रकाश यहां जो कुछ हो रहा है उससे पता चलता है कि तुमने अपन प्यार करता हूं और भाईया मैं इसे सदा के लिए अपनाना चाहता हूं ठीक है मैं इस गाओं का मुख्या और सरपंच होने के नाते इस विवाओं को रचाने की पूरी इजादत देता हूं रवी तुम इनके फेरे लगवाओ मैं पिछले साल तक इस गाओं का मुख्या रह चुका हूं और मैंने कभी एक तरफ फैसला नहीं किया था और आप भी काल कोड़ कर सुन लिजिए आपको यो फैसला बहुत महेंगा पड़ागा आपको हां मैं देख रूँगा मैं देख रूँगा जल्वी से खाना लगा दो हुआ मैं देख रूँगा जल्या प्रूँगा जल्वाँ ऑह बहुआ हुआ झाल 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 आपना घर है स्वर्ग से सुन्दर हो अपना घर है स्वर्ग से सुन्दर है स्वर्ग में कहा से आए मच्छर स्वर्ग में कहा से आए मच्छर मच्छर भी आशिक है तुम पर क्या करूआ है मैं क्या करूआ है मैं क्या करूआ अपना घर है स्वर्ग से सुन्दर अपर कात रखा है मुझे को बिसकर अच्छा ये पिस पर कात रखा है मुझे को बिसकर अपर बिसकर भी आशिक है तुम पर क्या करूँ है मैं क्या करूँ है मैं क्या करूँ है मैं क्या करूँ अपना घर है स्वर्ग से सुन्दर ओर जिए रातें बूल गए तुम आई बातें दो गए तुम आई बातें अर्णही मांबबत आइ नही जवानी अर नहीं महबबत नहीं जवानी हो गई अब हर चीज बुरानी या आप जिन आते हैं अक्सर क्या करूँ है मैं क्या करूँ है मैं क्या करूँ अपना गद है शर्ग से सुन्दर है झाल करूँ झाल झाल प्यार में ये गुसा अच्छा है पर बीच में ये तख्या क्यों रखा है प्यार में ये गुसा अच्छा है पर बीच में ये तख्या क्यों रखा है बात है लंबी रात है थोड़ी किसने बनाई थी ये जोड़ी मैं हो शीरशात हूँ प्त क्या करूँ हर में क्या करूँ हर में क्या करूँ हर में क्या करूँ अपना धर्ले सद्सद्ध शेयं अधर utilization जो होता है वो होने दो मुझे को थोड़ा सासो में दो घर आते ही आदे में दिया साहे लगाई मैंने भी दिया घर आते ही आदे में दिया बेख रहती मैं सजदज कर क्या करूं है मैं क्या करूं अपना घर है सरग से सुनदर प्रम प्रम भी आशिक है तुम पर क्या करूँ है मैं क्या करूँ अपना घर है सर्ग से सुन बरी कि अबने करें अएच अब सब्सक्राइब कि अब निबंवाट जी मुझे शुद्ध दूद का पावडर दे दीजेंदा शुद्ध दूद का पावडर तुम मुझे गाली दे रही हो मैं क्या मिरावट करके बेचता कूँ इतना अस्री तो गाई भी नहीं देती जितना मैं देता हूं मैं बेचता हूं निकारा देटा हूं लेकिन कल तो मेरी पड़सा आठ रुपे में ले गई थी बीस रुपया जली करो ने तो यह पीशे वाले मर जाएंगे अच्छा अच्छा मेरे पास 10 रुपीये है 10 रुपे आख लुपार नाम की तरफ तुम्हारे काम भी मिलावट बढ़ती जा रही है यह दूद का पाउडर तो अस्पतालों में फ्री दिया जाता है तुम इसे बेच के सकते हो और करने करें मिलावट करके देखो यह बच्चा तुम्हारे हैं का दूद बिकत बिमार विए यह दूद मेरी दुकान का नियकष खरीदा होगा है इसमें मिलावट राम इस गाओ को छोड़कर किसी आजपास के गाओं में कोई और दुकान नहीं तुम्हारे दूद के लावा म लोगों मेरे मेरे मेरा मिलावाट राम लग दिया अच्छी बात है चलो पुलिस टेशन मेरे ससुर पहले पुलिस कांस्रीबल थे तम मैं पुलिस टेशन गया था जब से अपना गुना यही कोबूल कर लिए नहीं तो यह लोग सचमुछ आपको सब्सराल ले गाएं कभी मगलती से मिलावट हो जाती है थोड़ी बत बत काला बाजारी दी मेवलाल सारी रिपोर्ट बिल्कुल सही है और मैंने ये भी सुनाय कि तुम डेंडी मारकर वज़न में कम तोलते हूं जैसा मुझे वाजय आपक segu करो 2 conta देने के बाद भी तुम अपनी हरकते से बने करेंघी है ठीक है अब ऐसा नहीं होगा तुम्हारा फैसला पंचायत करेगी चलिए हमें बहुत जल्दी इस गाउं में एक साकारी दुकान खुली चाहिए जिसके जरी हम काला बाजारी और मिलावट को ख़दम कर सके लेकिन विजय बाबू सहकारी भंडार खुलने से पंचायत को क्या लेकिन इस गाउं को फाइदा है राम लखन जी लोगों को मिलावट का सामान नहीं मिलेगा उसके इलावा दुकान दर अपने फायदे के लिए अलग-अलग भाव से अपना सामान बेचते हैं हमारा सरकारी भंडार एक ही भाव से सामान बेचेगा अच्छे मिलेगा बिना म सिर्द से समझाने की क्या जरूरत है तुम्हारा जो भी ख़तम उड़ता है गाउं के बलाई के लिए उड़ता है रहीम चाचा आप सिर्फ हुकम कीजिए इस काम को पूरा करना हमारा है बहुत बहुत शुक्रिया आज से हमारा नारा है साकारी काम बढ़ाओ और काला वाजरी को अरे मैं उनकी जिन्दगी को तारा लागा डालूंगा गुली मारमार के लुए बूल डालूंगा जिसे लोग पापर भूल डालते हैं यानिके सच बोल रहे हैं जी आम सच तो बोल्रां मैं क्या एक चक्र है मैं आहिंसा का पुजारी हूं गांदी जी के राश्ते पह चल तो फिर जल्दी करूना इससे पहले के वो जवाला ठंडी हो जाए मैं उस पर गात्रेट छड़कने को तयार हूं असली बिना मिलावट का वो भी मुफ्त का स्रेट से काम नहीं चलेगा जी जाजी माल निकालिए यानि के माल आप पैसे मेरे हवाले कीजिए मैं उन्हें दुकान खोलने से रोकनूंगा असली जाँ मैं इस दोता है कि चर penal आप के वक्तर टूंगा घर ग्रिए सीर器 हाई है हाई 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 अरे उठो हिंदुस्तान के कलंग को, है शवाज बादर उठो, हाँ यह बात होई ना हाँ हाँ यह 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 लोगे तान बखरो, अब आपरम बना बखरो, अब मुर्गा बना, सुज। आगे बखरो, वाज खर्टा हुए, हाा, पाईार हुआ अटब दूर्गां दूर्गां जुक्त समाचार लगा कर सुनो तरफ सनी वार सुमा ना बजे दुर्गां मां के मंदिर के सामने वाली कोठी में ने समान, सटे समान, सستानाज, शौकारी बंडार कुला है हर खास और अम को आने की दावत है हाँ हाँ, जरूर जरूर, इस नेक काम में को याएगा क्या काजर हराम के जखन? कल से काला बाजरी करने वालों का दीवाला और मिलावर्ट करने वालों का मु काला जा ना या ना इक तो तो सहकारी दुगान खोल कर इन बिचारे को भिकरी बनाने का चक्ड का चला रहा उपर से ढोल बजा कर इनके कलेजे का कबाब बना रहा है मैं तो गाउंकी भलाई के लिए चिलंगा ही तूँने मेरे माले को इतना गिरा हुआ समझ रखा है इतना कमीना समझा है इतना जलील समझा है खुजली वाला मरा हुआ कुटा समझ रखा है कितनी गाली यह दे रहा है मैं आपको गालीया नहीं दे रहा हूं मैं तो आपकी वकालब कर रहा हूं अब थोले दिन ठैर जा एक बार मेरे सेट को मरने दे फिर देख मजा यह धोल क्या शहर से बैंड मंगवाऊंगा रहे सारे को नचवाऊंगा ऐसा शांदार जूलूस निकल वाऊंगा कि सारा हिंदुस्तान डेखता रहे जाएगा कि यह मरा कोई सेट कैसी रही वासी घिचडी के सड़े वे कीड़े एक तो मेरे मरनी की दूआएं मांग रहा है उपर तो मुझसे ही ताली मांग रहा है गिर्गूट चैना पाई और भेनों हमारे गाउं में साकारी भंडार खोलने की बहुत से कारण है और खास कारण तो यह है कि कुछ लोगों की दुकानों में होने वाली बैमाणी काला बाधारी और मिलावट को खतम करना है ओर जी आपने एल्जाम तो ठोद दिया कि कुछ लोगों की आदो। मिलावट उंबावत हो इनके मीनैमों में मिलावट सब्सक्रार हो आने कि तुम मिलावट राम तुम्हारे वहां मिलावट होती है यह तो आपके मुद्इ कीछ उचल कामू चालer ते मिलावट करते हुए मतलब मिलावट करते हुए अरे देखने की क्या जरूरत है अंधे से भी पूछो के मिलावट कहा होती है वो सीधा मिलावट राम की दुकान पहुंचा देगा सारा गाौ सारा देश जानता है के मिलाबट का घड इंखो तुम बहुत बठी मिलाबट उप्ण使ु दुकाण है आज दू मेरा कर दो बात धारा इक कि आस्प टूड के चालना तुमारे खड़ी हुई सेंडी कार के तुमें काला पानी पहले खाते हैं बड़ो बिसर इस तरफ पेशाते हैं ये काय का बड़ा भाया ये सिर्फ दैमानी में बड़ा है मुझे फुजल की पाकवास नहीं चाहिए जोएसे मैं के दो तुम जोएसा आला तेरा बापसाला मिला ड्रांजी मैं रवी की तरफ से आपसे माफी माफी माफ कर दिया आपकी हुए धन्दा चौपट करके हमारी चाती पर मूं डल रहे अब देखना मैं का इनका घली करती हूं क्या चाहिए बैहें दी बी मुझे एक लिए शुक्र चाईए जी हाय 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 क्या हो रहा है लक्षमी ये क्या एक बेवकुफ जाहिल औरत की बातों पर इतना अफसुस कर रही हो अंसु बाहर ही हो अरे तुम तो पड़ी लिखी वारत हो इस तो लोगों के तानों पर दिल छोटा करोगी तो जिन्दगी सुकड कर छोटी हो जाएगी अरे बाबा यहां तो इस पूरी द करें अरे जब अपना धन्ना इस हो गया तो मैं जाके क्या करूं लुका पठ्था एक तो टांग पठ्था डाला ऊपर ते हिला भी रहा है यह मेरी दुकान कब्रस्तान की तरह बर्बाद है अब देख वह दुकान देख का वह देख कितनी भीड है अपनी दुकान ना तो महीने भर में भी इतने लोग जमाने हुए जितने वहाँ पर जमा हुए हैं क्या मेला लगा है लगता है दूसरे गाव के लोग भी वहाँ पर आ गए क्यों नहों भाई जब असली चीज हो सफ्ती हो तो भीड तो लगेगी अपस्तावे क्या होता है जब मिलावट की चीड़ी आ चुके गई खे अबे नमा खराम मैं तेरा मालिक हूँ मालिक के बरबादी पैसे गाना लाए जाता है का मालिक ठंदा तो चलनी रहा हालत ऐसी खराब है कि मारने के लिए मख्या तक नहीं है और मालिक पने की धोर से मारे हो अरे तुम्हारे ग् सब्सक्राइब सब्सक्राइब कि अगर यही हाल रहा तो इस दुकान को बंद करके तूसरे किसी गाव में हमको भीग मांगने के लिए जाना पड़ेगा क्योंकि इस गाव में तो हमको भीग नहीं मिलेगी और सुनिये सेट जी यह जो जेवर आपने पहने रखा ना इसको गिर्वी रखने के नौबताने वाली है अच्छे बताई है यह सोना तो असलिए है कि इसमें भी मिलावत है अबे तू चुप करने तो मार मार के तरह मुझे तरह की तरह चपता कर दूगा देखो सेट मुझ समाल कर बात करो पगार तो देते नहीं हो धौस देते हो अरे आज तुम सेट हो मकर तुम्हारी हालत बता रही है कि तुम थोड़ी दिनों में कर्जदार बनने वाले हो उसके बाद नौकर बन जाओगे मेरा क्या है मैं तो नौकर था नौकर हूँ और नौकर ही रहू नौकर रहा था करता है रहा हुआ है अरे बैटो माली बैटो मारास होगे क्या अलौकर नक्षमी बहन हम लेज तुम्हारा ही इंतिजार कर रहे थे माफ करना घर में काम जैदा था इसलिए ज़रा देब अच्छा तो गाओं की सारे मूरक औरते इनका इंतिजार कर देती है और एक तुम हो कि खाली हाथ हिलाती चली आई कौन खाली हाथ हिलाते चलाया यह देश क्या लाई हुआ है अरे इतना भयान खिलो ना देकर मुझे डर लग रहा है बच्चे का नजाने क्या हाल होगा तू चुप कर राधा तौफ़े के कीमत नहीं देखी जाती देने वाले का हाथ देखा जाता है यह तौफ़ा बच्चे के लिए शुब है क्योंकि मैं अपने शुब हातों से दे रही हूं मैं बच्चा जन चुकी हूं मा हूं लेकिन कोई बांज और अगर बच्चे को तौफ़े में सोना चांदी हीरा मोती दे दे तो वह बच्चे के लिए बचल्भा प्ोफ़े में वह तौफ़े और भी प्रिए मढ़ गया, मढ़ गया, हड्डियों के सास, सास के धरा भी तूट गया, मैं भरी जवानी में जा रहा हूँ, भर्वान, सोख कफाड़ खोड़ ले मैं आख, अरे, ये क्या हो गया, मैंने तो मजा किया था, ये तो उल्टा ही हो गया, रवी, रवी मुझे डर लग रहा है, रवी, तुम्हारा दिल डर लग रहा है कि नहीं, रवी आखे खोलो, रवी, क्या तुम मुझे डरा रहे थे, तो कि बाद मकार, चार सुबी रहा है, तुम्हें नहीं छोड़ा ही, वो दिन याद करो, अरे वो दिन याद करो, जो दिन याद करो, जो दिन याद करो, दे मुझे को जग नुभारा, दे मुझे को जग नुभारा, दे डुला, जो दिन याद करो, जो दिन याद करो, तुम मुझे के मद की हो, तुम नहीं ये भेद खोला था, आरे वो तो मैंने, आरे वो तो मैंने जुट बोला था, आरे वो तो मैंने जुट बोला था, दिल को छोड़ो नाम भी तुम्हारा नहीं लेना है हो क्या हो कुछतेयों मेरी उन पड़ता जोशोला था अरे वो तो मैंने जूट बोला था अरे वो तो मैंने जूट बोला था कि मुपुद अरे वो तो ड्री आव तुम्हारा था मैं और तुम से प्यार करूँ मैं और तुम से प्यार करूँ इस धोके में मत रहना ठीक से मैंने सुना नहीं क्या कहा फिर से कहना मैंने तराजू में मेरे प्यार को क्यों तुमने बोला था आरे बुट्ब मेने चुर्द बोला था आरे बुट्ब मेने चुर्द बोला था कर दो कर दो जूट को तुमने थच माना दोश तुमारा अपना है भूले गया एक सिस्टा था तूटे गया एक सपना था सपने में एक रात जागे साथ तुमने खूंगट भोला था अरे वो तुम मैंने जुड़ो बोला था तुम मैंने जुड़ो बोला था अरे वो तुम मैंने जुड़ो बोला था अरे वो तुम मैंने जुड़ो बोला था और मैंने भी तुसे तश भूला था क्या लोलिता ये भगवान लोलिता और वो हराम जादा सुनते हो जी आरे हाँ सुन रहा नहीं हूं आरे जी जा जी आप चरब बहरे नहीं गूंगे भी है बुस्तिल है डरपोख है यारी के बिल्कुल नकम्ने है मैं मार खायवाद में से गालिया नहीं सुन सकता अरे गालिया क्या अब तो तुम्हारे भी पिट्रे के दिन आगे है जी जा जी उनकों बख्तों ने जबरदस्ती मेरे बेटे की शादी करवा डाली आपकी दुकान बंद करवादी अब वही नीच रभी आपकी बेटी दरीता को प्रेम के जाल में भजा रहा है और मैं उस कोईले पर अपनी चक्र का खाना पकाऊँगा और ऐसा खाना पकाऊँगा के जो कोई खाएगा वो चक्रा के गिर जाएगा में अलाग आया बापू आया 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 기는 पर देखा दिया तो मैं जूम्-चूम के तेरा मुझेला रेषा दूगा और रुपएं रुपएं इनाम में भी दूँगा घाए रुपए? जा एश कर भावी भावी क्या पाथ है रवी भावी वो बात यह है कि क्या है बोलो ना भावी वो क्या है कि मैं खुश बोलोगे या बकरे की तरह मैं मैं करते जाओगे कुछ खास बत है क्या भावी खास बत तो है वो क्या कि मैं एक लड़की से न वो करता हूँ प्रेम ये कोई नई बात थोड़ी है जी हाँ ये वुमर ही ऐसी है इस वुमर में लड़के या तो किसे से लड़ाय जगडा करते ही या किसे से प्रेम करते ही अच्छा बताओ वो लड़की कौन ही आपने गव कही लड़की है मिलावा डराम जी की बेटी ओ उनकी बेटी क्यों क्या हुआ बावी कुछ नहीं बिल्कुल सेथी साथे जबान में कहूं उस घर से हमारा दिश्चा कभी नहीं जुड़ेगा भोल जाओ उस लड़की को और जाकर अपना काम करो भावी मुझे अपर पूरा विश्वास है मैं तो यह सोचकर आयता आप अगर भाईया से कहेंगी तो भाईया कभी इंकार नहीं करेंगे और इसी विश्वास पर मुझे विश्वास है ना किसे कहो यह नामुम्किन है और मैं जानती हूं वो लड़की अच्छी है लेकिन उसका खांदान कैसा है क्या है मुझसे ज़्यादा तुम जानती हो अरे मैं रोने वाली बात का रो तुम हस रही हो हस नहीं तो और क्या करूँ श्रीमान जी अब इतो सिर्फ तुम्हारे भावी ने शादी से इंकार कर दी है तो तो इतनी से बात पर घबरा गए अरे आगे-आगे देखो होता है क्या अब तुम्हारे भाईया को पता चलेगा वो कहेंगे रभी मैं तुम्हारे हाथ पेर तोड़ दूँगा फिर मेरे बापों सुनेंगे वो अटम बाम की तरह भच जाएंगे बोलेंगे बोंदर लेखा तुने किस पाप के घड़े को जनम दिया फिर गाव में बात पहलेगी घर घर में काना फूसी होगी पंचायत ब लड़की होना चाहिए था लड़का बना दिया बदना झाल कि कोई अरे, क्या करता है? अरे, बना रोगा है, क्या? अरे, इदीमत, मेरी पपी ले रहा है? नारुगा अरे, क्या करा है? ना, श्रावले लिगा रहा है, अपनी अरे, क्या क्या रहा है? चूटियों को तो घ्रा सकता हूँ, मुझे रहा है इसी बेटी ना, आप पाकल हो गया हूँ क्या कर लोगा हूँ, मेरी इज़त पुराने मकान की तरह रहा है कहा करे वो, अच्छा, उसको तो तुमने बचा लिया मेरी बैन का क्या होगा जो विद्वा हो जाएगी अच्छा तो मुझे जबदरसी रोक रहे तो मरूख रहूं लेकिन मेरे मूपर जो बदनामी का गोबर पूद गया है मेरे बेटी ने जो पूद दिया है उसको खुंसाफ करेगा मिलावट राम चीखना चिलाना बेहूदापन है अगर तुम्हें इंसाफ चाहिए तो इंसाफ मिलेगा कहां मिलेगा तुम्हारी दुकान बे ग्राओं की पंचायत में वहाँ वहाँ अच्छा पता पता है इंसाफ के लिए आरे बाई जिसका भाई खुद पंचायत का अपने इसे साकारी बंडर के खुलने से गान का कितना वाला हो गया हर घर सुकी हो गया मेहँगाई खतम हो गयी मेलावट खतम हो गया उसके हिस्सत में बद्नामी की ज़डी फिर गई यहां बद्नामी की ज़ाड़ प्र गया क्या हुआ और चूदर की बेटी अब अब का ईक लड़का मेवाव का था गुमाने लोट का चाहते हैं इनकी बेटी और गाओं का एक लड़का डूसरे को छाहते हैं ? अब यह बताता इनकी बेची को उस लड़के ने बहला फुसला कर क्या क्या गड़ा है अब इनकी बेची को कोई अपने घर के सामने से घुज़ने नहीं देगा यानि के बहु बनाना से दूर की बात है मुझे पहले यह बताईए कि वो लड़का कौन है जिसका इस मामने से संबंद है अरे नाम सुनोगे तो कुले जब फट के यानि के कुछल हुए कांज की तरह बिखर कर रह जाएगा मैं कहता हूं नाम बताओ जी वो आपका छोटा भाई है चौदरी साब मेरा भाई क्या आप सब ने अपनी आखों से देखा है आप मेरे बताओ रहीम चाचा इस कुर्सी बेटिये और मैं आये बिटे आये ना आये बैटी यह मामना मेरे भाई से संबंद रखता है इसलिए मैं यह कुर्सी छोड़ रहा हूं बहुत अच्छे, जब मेरे बेटे की बारी थी उस वक्त कुर्सी पर जम का बैठे थे, अब अपने भाई की बारी है तो कुर्सी छोड़ कर जाए, यानि के सब को पता लग जाएगा के तुम कितने बड़े धर्मधिकारी हो, मैं इस कुर्सी पर बैठ कर जो भी फैसला सुना लवी, कहा है वो बत्तमीज, आज मैं उसके हाथ पर तोड़ दूगा, जानती उसे क्या किया है, वो मिलावर ड्राम की बेटी से प्रेम करता है, वो मुझे मालूम है, मालूम है, तो पर तुम छुप क्यो नहीं, मुझे पहले को यह बताया, देखिए, जितना आप मुझे इसे जएदा मैंने उसे डांटा है, फिर भी उसे तुम्हारा कहना नहीं माना, इतना बत्तमीज और नाफरमान हो गया है, उसे कोई नाफरमानी नहीं की, नहीं वो बत्तमीज है, बलके मेरे ही कहने पर ललता से यह कहने गया था, कि ललता उसे भूल जाए, यह शादी नही करना चाहिए फर्ज करो अगर आप उस लड़के के पिता होते तो क्या करते इस लड़के को कौन रहाएगा उस बचारी के बरबाद हो गए ना इसमें कसूर ना लड़की का है ना लड़के का यह तो उनकी उमर का कसूर है लेकिन प्रेम करना कोई पाप तो नहीं है कोई जुर्म तो नहीं है अब इन दोनों की गलतियों को सुधारने का एक ही तरीका है कि दोनों की शादी कर दी जाए और मैं चाहूंगी इस शादी का एलाग आप खुद करें रभी के बराभाई होने की हैसित से नहीं इससे पहले कि पंचाईद के लोग अपने फैसला सुनाए मैं चाहूंगी मेरे पति खुद जाकर अपना फैसला सुनाते मुझे बेटे, पंचायत ने अपना फैसला कर दिया है मुझे पंचायत का फैसला मन्जूर है मैं इस शादी के लिए इजाज़त देता हूँ सुभान अल्ला बेटे, जब तक तक तुम जैसे लोग इस सर्दमी पे रहेंगे इज़त और इंसाफ का सर हमेशा उचा रहेगा आगर बेटे, तुमने क्या इंसाफ किया? आजी, यानि के अभी तो आदा इंसाफ हुआ है पूरा इंसाफ तो जीजा जी के घर जाकर होगा पहले वो लेंदेन की बाते है, कुछ शर्दे वगारद तो तै हो जाए, क्यों दी.. अगर कुछ शर्दे हैं, कुछ लिने देने की बाते हैं तो क्यो नहीं यहीं पर तै हो जाए आढ़िक है अँदर आइगो मेरे विजत को दोबारा पाने के लिए अब लड़के वालों को चक्कर चलाना पड़ेगा मेरे घराकर मुझ से बात करनी पड़ेगी तब जाकर बात के पतीले में नमक पड़ेगा मैं अपने छोड़े भाई की खुशी के लिए आपके घर तो क्या बीच सड़क पर बैठकर बात्चित करने के लिए तैयार हूं जैसे के सारा गाउं जानता है कि विजे और रवी सगे भाई नहीं सोतेले हैं इसलिए मैं चाहता हूं कि उन दोनों में बराबरा बराबत जाइदात का बढ़वारा हो जाएं अबर दर मिला बढ़ाम कभी भूलकर हम दोनों भाईयों के बीच सवतेले शप्त का इस्तेमाल किया तो हम दोनों भाई है सिर्फ भाई हमारा रिष्टा सगे और सवतेले की बंदिशों सो बहुत दूर है तुमने हमें घर बुलाकर गाली दी हमारा घर एक मंदीर है और मंदीर में पूजा होती है बढ़वारा नहीं अगर ऐसा है तो मेरे बेड़ी से तुम्हारी शादी नहीं ह हो सकती है हम से अमारी पर्चाई जुदा हो सकती है मगर हम दोनों भाई एक दुसरे सालग नहीं हो सकता है देखो रवी दिल और आत्मा वह जायदार है जो हमें हमारे पिताने दिये उसका बटवारा ये दुनिया वाले नहीं कर सकते हैं लेकिन तुमने इस परिवार के लोग सुन रहा हूं तुमने जो इंसाफ किया वो दुनिया के बड़ी से बड़ी अधालत नहीं कर सकती है तुम्हें सरपंजी का फैसला और अपने बड़े भाई की बात जाने के मान लेनी चाहिए अगर ये सरपंज का फैसला है तो मैं इस फैसले को नहीं मानता हूं और मतलब है तुम्हारा हम दोनों ने प्रेम एक साथ किया अगर हम दोनों ये आगर सा सामने है खर भायो जब लड़का लड़की बगर किसी बटवारे के बगर किसी शर्ट के शादी करना चाहते हैं तो मैं पंचायत की तरफ से शादी के लिए जाज़त देता हूँ करके चाहते हैं पंचायत के फैसले को कबूल करता हूं यह होगी और बहुत मुबारक मांगलं पुंदरी काक्षम मंगलं तनोषारी ओम तुर्योदेवता numbers ओम चंद्रोदेवता नमस्वाः ओम वुधोदेवता नमस्वाः ओम येन येतं भूतं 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 भविष्यतं गहितं येन यच्जश्यत आयते सपत होतायत तोपन चौरी के चकर में तुम्हारे बाप को इतने चकर पड़े थे कि बेचारा चकरा के वही मर गया और तुम्हों के शरम नहीं आरी तुमको ये मिठाय में क्या चकर चला रही हो अरे आजकल अपनी दुकान बंध है न ये सारी चीजे असली खीकी बनी हुई है ये सारी घ कौन सी मिठाय का क्या दाम है अरे कुछ विचार कर बेशर्मी के अचार अगर किसी ने देख लिया तो क्या बोलेगा एक सो पैती जले भी एक सो पैती अरे कुछ शरम है कि नहीं नहीं शादी हुई है उसके कान में दो अकलमनी के शब टपका दू के नहीं तो जो कुछ हम जा रहे हैं तीरा प्या कर दिया हमारी जिम्मेदारी खतम हुए अब तेरा पती परमेशूर आप सुन कर कमीर्यों ने, जो अब भी, आ बेटी बेट, मैं जो नसियत करने, भाली जा रही हूँो Udhyan से सुग, किसी बात पर समझowता मत करना वो तेरी धोङन सत्य सावित्री जेठाई ने अगर कहे क्यों तो कहना क्यो रही अगर वो कहे, यहाँ आऊ तो तु कहना क्यूं आऊ, तेरे पेरों में कांटे जुभई हैं बाद बाद पर झगडते रहना हर बाद का उल्टा जबाब देना तुम दोनों की झगड़े से तंग आकर विजे अलग घर बसा लेगा अच्छा ये बता जब अलग घर बस जाएगा तो घर कैसे चलाएगी कैसे चला हूँ मा अरे यही तो समझाने आई हूँ इसके लिए तुमने जितनी बाते मुझे समझाई है अगर हर मा अपनी बेटी को ससुराल विदा करते समय समझा दिया करें और बेटी उन पर अमल करें तो मेरा ख्याल है यह संसार कब कब नर्क बन चुका होता तुम वो बिमारी हो जिसका कोई अलाज नहीं तुम्हारी परचाई पर जाए तो गिली लकड़ी में आग लग जाए एक और बात यह देती हूं कान खोल कर सुन लीजे पिता जी यहां यह आज के बाद यही मेरा घर है इस घर के सुक्तुक सभी मेरे इस घर का दुश्मन मेरा दुश्मन समझ गए आज की बाद हो सके तो मुझे भूल जाने की कोशिश करना और फिर भी मुझसे मिलने का दिल करे तो किसी से कहलवा भेजना मैं खुछ चली आउंगी आप लोगों में से यहां कोई नहीं आएगा सुन लिया अब उठाओ इन मिठाईयों को और चलते ब यह क्या बंदर लेखा यह सक्षूर मेरे बेटी है या कोई चकर ते यह आँके बंद के किस के सपने देख रहा था पूल मती नहीं के अध्यर एक मती मैं तेरे ही सपने देख रहा था था तेरे ही छूटे कहिंके बर्साथ का मौसम आया भी और चला भी गया, और मेरा सारा बदन आम की तरह चलता रहा क्या करूं, मैं मजबूर था अपने कंजूस मालिक के हाथ हो, आज मेरा कंजूस से दुकान पर नहीं है, जर आपनी थेली तो दिखा लिए मा ना मंज़ना भडेता हुआँ तु मांगती जा मैं फरी फंड माल डालती हमाइँ धुने लपके ऊपर आजा और इदर देखते हैं कोया आली ञानी जाल लपक़ते है सुन्हीं हुआ या या जाओ विसकोट अजल सब्सक्राइब भी ले जा तू कुछ भी ले जा तू कुछ भी ले जा ये भी ले जा आएं आए मेरी महबत की फूल मती ये अचानक तेरे बालों को क्या हो गया ये खड़े खड़े और छोटे छोटे कैसे हो गया याद करो पिछली बार अपनी दुकान से चुरा कर उस कंजूस सेट की नजरों से बचा कर मैंने तुमको खुश्वदार तेल दिया था क्या वो तुमने फिर पर नहीं लगाया है और अचानक तेरे शरीर से बद्वू कैसे आ रही है क्या मेरे मालक से गले मिलकर आ रही है यह जब से और अपने बात का माल समझ के तुमन मती की ठैली में डाला था आज मैं मैं आपसे बात पूछना चाहती हूँ पूछो क्या बात है मैं जब से इस घर में आई हूँ क्या मैंने आपके दिल को कोई ठेस पहुंचाई है नहीं तो लेकिन तुम इस तरह का सवाल क्यों पूछ रही हो इसलिए कि आप सुभर चार बजी से लेकि रात देर तक अकेल ही सारा काम कर खे रहती है क्या इसमें आधा हक मेरा नहीं है अरे आधा क्या इस घर पर तो तेरा पूरा हक है फिर आप मुझे जरा सा भी काम क्यूं नहीं करने तुम्हें कोई ना काम करने देने की एक ही वज़ा है कि मुझे अपनी शादी के बरसों बात भीचो नहीं मिल पाया कम अज कम तुम्हें तो मिल जाए आपको क्या नहीं मिला दिदी अपना पती उसका वक्त उनके पास भैटकर चंद घड़ी प्यार की बाते करने की महुलत ल जादा तरवक्त समाच सेवा में लगाते हैं उनकी सेवा में इतनी डुपते हैं कि मैं सिर्फ किनार्य से खड़ी उनके दर्शन ही कर पाती हूं यह मैं समझना कि मैं उनके बुराई कर रही हूं मुझसे ज्यादा तक्दिर वाली अवरत कौन होगी जिसको ऐसा देवता समन पती मिला हो ललिता हम संसारी लोग हैं इंसान हैं ढिरताओं का जीवन बिताना इंसानों के लिए बहुत मुश्किल हैं मैं चाहती हूं तुम इंसान रो हमेशा अपने पती के करीब रहू उसको इतना प्यार दो कि उसके लिए तुमसे एक पल भी जुदा मुझे रहना मुश्किल हो जाए मैं तुम्हें इसलिए काम नहीं करने देती नहीं नहीं आप तो खाम खाम मुझे सर पर चड़ाय चली जा रही है अगर भाई साब को पता चल गया कि ये लड़की सुभा शाम अपने पती के चारो तरफ भाउरे की तरह मंडलाती रहती है तो तुम जानो तुम्हारा घर जानी अब तुम्हें संभालना पड़ेगा अरे डीडीव क्या करते हो दिल देहला दिया और तुमने मेरे कलेजे का पानी बना दिया ओहो कोई आ जाएगा तो आ जाने दो जल्दी से मूँ मिठा करो नहीं तो मैं गोंद की तरह चिपाग जाओंगा अगर मुझे कुछ सा आ गया ना तो मैं कुछ कर दूंगी हां धंकी देरियो तु कि आथे रि़ो प्सक्राद देखेंगी जूड़ा अधम्यवख ग्यूबपकर टूंफ से आपगा ही techniques comment etum neलोटबम और चुछेघने करना थे आ लगाता समय मुझें करको बचलाब को तूफान बहा कर नहीं लिए जा सकता मामले की गहराई को समझो मैं कहीं भागे थोड़ी जा रही हूं थोड़ा सा इंतिजार और तुनिये इंतिजार वो भी शादी के बाद इंपसर्न एक बात पूछते हूं तुम्हारे भाबे से मेरा क्या रिश्टा है प्यति है यह हम दोनों सघी बहने हैं मतलब ऑखनsuite हुं एक घर में साथ अर्य गर मे पर जबत करंद कर न चाहते हूं कि अब देदी अन जहाती है लेकिन मेरी आत्मा इसी घर में है और में उनकी चोटी बेहन की तरह हूं और जब तक मैं भाईया और दीदी पर अपना यी विश्वास जमाने में काम्याब नहीं हो जाओंगी तब तक मैं आपके सामने पत्नी के रूप में नहीं आओंगी आपको इंतजार करना पड़ेगा ललिटा इधर आओ तुम अपने दीदी की चोटी बेहन ज़रूर हो लेकिन बर्सों से औलाद के लिए तरस रही नजरों में तुम हमारी औलाद की तरह हो औलाद की कमी हमें अंदर ही अंदर खाय जा रही थी वो तुमने पूरी कर दी तुम वो देवी हो जो अनेक रूप लेकर हमारे घर में आई है जो बेटी दी है बहुदी है महंदी खुश रहो खुश रहो प्यू ललिटा तुमने मेरे कहना नहीं माना क्या बात करती हो दीदी में और आपका कहना अरे वो तुझ पर इतनी जानच रखता है हर वत तुम्हारे आगे पिछे रहता है और तुम हो कि उससे दूर दूर रहती हो जाओ उसके पास जाओ और कुछ देर उसके साथ गुजारो पती को खुश रखना पत्नी का पहला धरम है जाओ दिदी क्या हम दोनों कुछ दिनों के लिए बाहर जाए हाँ क्यों नहीं ज़रूर अभी इंतिजाम करवाती हूँ वेरी गुड वेरी गुड अभी इंतिजाम कर देते हैं अरे सुनो ए रवी इधर आ जी भाया ये ये क्या है ओ भाया मैं नारियल खा रहा था तो मूपे सब मालूम है या मुदोकरा अरे सुन तो ये काम की नहीं करता अपनी बीवी के साथ कुछ दिनों के लिए किसी रिल स्टेशन के लिए जला जाता उटी मसूरी कोडे कनाल या तेरा जी चाहे जी अब अब अलुट जाएगा कैसे हां मैं जाओंगा कैसे हां ये लिए 10,000 अलौ हो गई चुटी ये बात तुम अपनी दीदी से काओगी तो दीदी कहेंगी मैं भाया के बिना नहीं जाओंगी पस क्लास यही तो मैं चाहती हूँ वो दोनों हमारे साथ ऊटी चले वो दोनों वहां जाकर हम उन दोनों को एक कमरे में बंद कर देंगी इस इरादे से अजया मैं बताना किसले और मूसीबत है में खूद पास किया था और नहीं किसी और को बटाए था तो तो थो नहीं समझ में आगे बास तो तो जाके बोलो और मैंने मुझे शरम हूँ तुम का हो तो गया लंज जाक अन्या तो तुम अपर दीडी को साथ ले जाओ कि आप समझ से क्यों नहीं अगर दीडी नहीं जाएंगी तो मैं भी नहीं जाएंगी और अगर आप नहीं जाएंगी तो सब साथ ही जाएंगे वरना यहीं रहेंगे लो आप यह नहीं मुसीबत खड़ी होगी मुसीबत कैसी आप ही ने कहा था कि 10 दिनों तक आपको कोई काम नहीं है कहा था कि काम नहीं है लेकिन इसका यह मतलब नही मेरे हाथ से जहापड फिसल गया तो तू जहांदर तू फिसल कर कहां जाएगा उटी मेरी बात सुनिए अगर आप नहीं जाएंगे तो में भी नहीं जाओंगी बच्चों के स्कूल की निव रखनी थी खर बाद में रख लेंगे जानी की तैयारी करो अपना काम बन गया कुणパं कुण आपके बरस बरसों के बाद हो आपके बरस बरसों के बाद हो प्यार करने का मौसम आया जीने मरने का मोसम आया अब के बरस बरसों के बाद हो जीनी मरने का मोसम आया मरने कमा समया प्राइब है अच्छा करें। इसमें शरम किया बात है पूरा करो जो आदा किया शादी में पहले की वादों से अब करने का मासम आया हुप आदी करने का मासम आया चीनी मरने का मासम आया अब कि बरस्ण है कि अब तश्जों को तो एक पाइस कि अब चाहिए मैं अच्छा उप ओ यह जूल्फ मेरे जंजीर है यह आख मेरे तक्दीर है ये जुल्फ मेरी जंजीर है ये आख मेरी तक्दीर है तेरे ना मेरी जंजीर बेरंग सी इस तस्दीर में और रंग भरने का मौसम आया प्यार करने का मौसम आया जीने मरने का मौसम आया अब के बरस अब के बरस आख व्यार का मौसम आया त्रुमने का मौसम आख मौसम आया एस आख व्यार को आख धर्रुण आख व्यार, घृट का मौसम आग्थ इस तो को पेड़ें कितने रूते आई और गई ये रुत भी यू ना जाए गुजर अब तक नहीं जो हमने किया वो कर गुजरने का मौसम आया जीने मरने का मौसम आया अब के बरस बरसों के बाद हो अब के बरस बरसों के बाद हो अब के बरस बरसों के बाद हो प्यार करने का मौसम आया जीने मरने का मौसम आया प्यार करने का मौसम आया जीने मरने का मौसम आया एब के बरस हाँ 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 के बरस अधूर हम आपके गर दावद देने कहे थे पदाचल आप लोग पूटी गये हुए हाँ हमें आते हैं खबर मिली आज बच्चे को खाना कि लाने की रस भी इसले यह अन्दर आया ना है है मेरी बच्ची ललीता बेटी कितने दूबली ओ गया है तू कितनी फूल-फूल के मोटी हो गई तू क्या सारे गाउ का खाना खार जाती है यह यह रहे है यह बत्तमिजी है वह इस तरह बरताओ किया जाता है चलो कैसे बूरी ऑषाया दाटा मेरे बेटी को लो बेन बच्चे को अपनी गोद मोलो अपने हात से ने खिलाकर मंगल कारी शुरू करो वे उपच्चे की मां होयो इस बांज बंजर ओरत के खाना खिला रही हो अगर बच्चे झाहत झालिया और जैरफ ज़ाएगा ऐसे कर झाली ने जालता है करिका करें इन स्भाण करें आने में पांड के खिला खुछ यह रिखुलक्षे करके पना करना चैनुकर वह हने क्यों के आपर शुछ के लिथे πत क्रेया तो तुम पर यकीन है मेरा बच्चा तुम्हारे हाथ से खाना काकर पावन हो जाएगा भागिश अली हो जाएगा लो खिलाओ यह लीजियो अरे ललता इतने से बर्तर में पानी लाए हो थड़ा ज्यादा लाओ ना छोड़ो अरे ललता लाओ तुम से उठाने के लिए लश्मी लश्मी तुमने इसे यह काम करने के लिए का था अरे बापा मैंने तो सिर्फ थोड़ा सा पाने लाने को कहा था लेकिन देखो उसका अलत क्या हो रही है ललता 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 क्या हुआ अले रवी रवी क्या हुआ भाया ललता के तपे ठीक नहीं है जल्दे से डॉक्टर फोन करो अब ललता सांस ले ना लक्षमी जी ललता के लिए चांस लिया ना जी जाडरिश आपके लिए खुशिपरी है ललता हुआ बनने वाली है कर अधिए बहुत बहुत मुबार्यक करता दो दर्शत्रा खुश्ब्री यहित माँ बनने वाली है क्या प्रश्मी रश्मी क्या वो लश्मी डॉक्तर डॉक्तर अरे क्या हुआ देखिं दॉक्तर मुबारक हो चाद्री साब जो बीमारी लालिता को है वही बीमारी इनको भी है आप बाप बनने वाले हैं भगवान ने आज अचानक इतनी खुशे एक साथ दे दी के सहनी जाना गजल भाई राजाजय को अपने को चुना आपने क्या है पंडर ले शाए हो पहले सांस लिलो फिर बतावा की सक्क्र हुआ हुआ तो मैं नहीं मानता अंधेरा कहें के मैं उजाला लाया हूं तो मैं मान सकता हूं अगर तुम काओ नाना बनने वाले हुँ नानी बनने वाली हूँ अरे ललीता गर्ज पछुषी हुई उनकर बहुत खुश हुआ है लेकर पहले बठाव यह उसली है यह अपने दुकान के मिलावाट वाली है अरे बिलकुल असलिये तुम फिकर मत करो लेकिन इस खुशखब्री के साथ एक गुरी खबर भी है क्या वो बांज भी माँ बनने वाली है तुम्हारे बाप का क्या बाता है कैसी बाते करते और हमारी बेटी के गर के बीच वो बांज केसे माँ बन सकती है पूछ के बताता हूं ए भागवान ए विश्णु ए महेश अरे गनेश अरे क्यों मेरी बेटी का सते अनास कर रहे हो उसको माँ बनने की क्या जरुवत थी वह भी उस वक्त जब देवी बेटी माँ बनने वाली है ए चकरदारी यह कहता चकर चला रहे हैं अब सबसे पहले हमें अपनी बेटी को अपने घर बुलाना होगा मैं नहीं चाहती कि ललिता उस मनूस घर में उस मनूस औरक के मनूस साय में रहकर अपने पहले बच्चे को जनम दे यह तुम ठीक चकरचला रही हो चलाओ अरे कोई है नमस्कार आये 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 कुछ नहीं तुना हमारी बेटी मा बनने वाली उसे बुलाइए हमारी बेटी अपने पहले बच्चे को जनम देने वाली हैं हम चाहते हमारे घर में जनम दे रात होने से बहले हम उसे ले जाना चाहते हैं क्यों नहीं क्यों आप लग बैठी में उस उन क्या हो आपका मतलब है मुझे जाना परतो अरे अरे मेरा मतलब नहीं है मेरा मतलब है कि जिसमें तुम् Film हो उसमें हमभशे है हमارे लिए तूमारीकुमारी खुशी ज्याधा जबगा है क्यों तो आप ही बताएजे मेरेक कहा ही जारेने में है क्या वाते लिलता भाई सहाब आपने कभी सोचा कि दीदी भी तुमा बनने वाली है मेरे माबाप है मैं उनके घर जा सकती हूं लेकिन दीदी का हमारी सिवार कौन है अगर मैं वहाँ चली गई तो उनके दिल पर क्या बीदेगी कितना दुख होगा उनको माना कि मेरा पहला ब है ठीक है मैं तुमारी मात अपिता को समझा जोंगा मैंने आपकी बाद लवेटा से कही लेकिन उसकी इच्छा यही रहने की है अरे उसकी इच्छा से क्या होता है वो तो अभी नादान बच्ची है देखो जी मैं सांग कहे देती हूं मैं अपनी बच्ची को इस हारत में य तो आप लोगों को खबर भेज़ दी जाएगी तब आप लोगा कर दीजिएगा लेलिजा कुछ तमीज है कि नहीं अपने मावाप के साथ ऐसी बात कि जाती है बिलकुल भाई साथ ये लोग इसी प्रकार की भाषा समझते हैं नीठी और शराफत वाली बात इंकी समझ में नहीं आती है क्यों जाओ ये अपने बेटी को लेने आये हैं तो क्या दीदी से नहीं कह सकती कि चल बेटी मेरे माबाप नहीं है तो क्या हुआ है इस दिलों में वह अधिरा भरा हुआ है जो किसी रोशनी किसी चिराख से दूर नहीं हो सकता चलिए क्यों आप दूसरे को काथ कियो रहे थे अरे वो विजय की पत्नी लख्मी मानूस है उसका साया अगर हमारी बेटी के होने वाले बच्चे पर पढ़िया तो एक मिनाट एक मिनाट आपका मतला दिये है कि सिरु इसका साया पढ़ने से और उसकी बुरी नजर लगने से आपकी बेटी का बच्चा नहीं बचेगा हाँ, और हमने जो जो करम किये हैं, उसका होने वाले बच्चे पर कुछ असर नहीं होगा, हमने क्या किया, हमने क्या किया है, आरे कितने पाप किये हैं, तूद के पाउडर में मिलावट करके, हजारों बच्चों के हाथ पैर खराब कर दिये, कितनों को अपाहिच कर दिया, उ पुझे तो इसी चकर में चकर आ रहे हैं एक रास्ता है तुम दोनों जिस गाड़ी में बैठ कर यहां आये हो उसी गाड़ी में बैठ कर फोरन यहां से निकल जाओ कहां तीर छियात्रा पर कोई मंदर कोई तालाब कोई कुंड मत छोग डूबकी लगाते जाओ और अपने पा मैं जहां बूलता जाओं मेरे को याद दिलाते जाना यह भगवान यह परमेश्वर है अंतरियामी तू तो जानता है मैंने दौलत की लालच में अपनी बेटी को विजय चौदरी के घर में बयाहा था अब वो मा बनने वाली है उसकी कोक से बच्चा पैदा होने वाला है मैंने सारी जिन्दगी मिलावट की तूसकी कोक में मिलावट मत कर देना मैं तो कहता हूँ भगवान उसकी कोक से तूही जनम ले लेना और अगर तूने जनम लिया तो मैं एक लाग का हार बनाकर ही रोगा तुझको चड़ाऊंगा यह क्या कर रहे हो भगवान से मनत मांग रहे हो तो वह पूरी करने पड़ेगी एक लाग रुप्या अगर भगवान पर चड़ाओगे तो हमारे लिए क्या बचेगा ना यहाँ प्योटान की जाती है वह पूरी नहीं की जाती बलके पूरी होने तक ऐसे कहना पड़ता है जब मनत पूरी हो जाती है तो मुकर जाया जाता है यह बेमानी मैने तेरे बाफ से सीली थी हां ऐसी बात है वांगो दो लाग के मैनत लागो बांगो बांगो दो लाग बोलो ना अच्छा भगवान एक लाग का कैंसल दो लाग का हार चड़ाऊंगा मेरा विश्वास करो इस विश्वास में मिलावट का कुई चकर नहीं है हां महीं जादरी साम, आपकी पतनी बिल्कुल ठीक है, बच्चा आराम से हो जाएगा, लेकिन, लेकिन के डॉक्टर, ललिता के हालत, क्या हो ललिता को, बताईए न डॉक्टर, मैंने उसी दिन आपको चैतावनी देती थी, कि ललिता बहुत कमजोर है, दिल की मरीज है, बच्चे को ज अब उसके हालत देखते हुए, समझ में नहीं आ रहा है, क्या करें, बच्चे को बचाएं या मा को, नहीं नहीं डॉक्टर, ऐस समत कहिए, उन दोनों को बचाना हुआ, मुझे दोनों की जिंदगी प्यारी है, उन दोनों को बचा लिजी डॉक्टर, मैं, मैं आपके आगे डॉक्टर, लक्ष्मी जी को बच्चा हो गया, क्या, मैं बदने से बाप बन गया, लक्ष्मी, हाँ, मैं लक्ष्मी हूँ, अब मुझे सिर्फ इसी नाम से बुकारेंगे, बेच में मुझे और एक नाम मिला था, बांज, मुझे बांज बुकार जाता था, अब मुझे कोई बांज नहीं बुकारेगा, क्योंकि, मैं माँ हूँ ना, माँ, अब आप खुश है ना, हाँ, लक्ष्मी, बहुत खुश हूँ, लेकिन, लेकिन ललिता, दॉक्टर, चल्दी चलिए, क्या हुआ, ललिता को, अच्छा तुम चलो, मैं आते हूँ, चादरी साब, आप यही रहिए, यह सब क्या हो रहा है, आपनों मुसे क्या चुपा रही है, कुछ नहीं लक्ष्मी, तुम खामखा चिंता मत करो, नहीं, ज़रूर कोई बात है, इसलिए आप इतने परेशानी, परण चाहिए, देकर आईए ललिता को क्या हुआ, ठीक है, अभी आए, ललिता को क्या हुआ, डॉक्टर, अब कैसी तो बेदोस्की, बिल्कुल ठीक है, लेकिन बच्छा बेजान पैदा हुआ है, क्या, मगर ललिता की हालत बिल्कुल ठीक है, उसकी जान को कोई खतरा नही फिर भी एक समस्या है चौदरी साव एक तो यह के ललिता पहले से ही कमजोर है उपर से जचकी भी बहुत मुश्किल से हुई है इसलिए उसका दिल बहुत कमजोर हो गया है और इस वक्त वो एक छोटे से सदमे को भी बर्दाश करने के लायक नहीं है मतलब उसे बच्चे के मरने की खुबर अभी तक नहीं हुई है अब तक बेहोश है लेकिन होश में आने के बाद अगर उससे पता चल गया तो उसकी जान भी जा सकती है ललिता के होश में आने से पहले उसके पास आज ही पैदा हुआ एक बच्चा रख देना चाहिए मैं समझ के डॉक्टर क्या मैं नल जब देख सकता हूँ डॉक्टर अगर इसे भोश आ जाए तो भोश आने ही वाला है जाए जल्दी जाए जी जी मिलते क lesser है的 the next two a multiple okay है कि वहाल है लेकिन मैं लेकिन कीशा बच्चा बच्चा हऊ यह नहीं बच्चा पैदा तो हुआ लेकिन पैदा रोती ए मर भी सथट यह तुने क्या किया उसके शुपर हमारे घर में पड़ती ही में बरसुमबाद माँ बन गी वो शाबागन की गोध हरी करके और उस भागिलाने वाले की गोध सुनी कर दी मैं उसे देखना चाहती हूं मैं उसे लड़ते के पास लेचलिये देख तो लड़ता की तब्यत पहले ही बहुत कमजोर है अब वह चोड़ा सद्मावी बरदाश्ट करने के काबिल नहीं है उपर से डॉक्टर नहीं यह का है कि बच्चे के मौत की ख़वर उसकी मौत का कारण दिमाग काम नहीं कर रहा है कि क्या करूँ बस एक उमीद लेकर तुम्हारे पास आया हूं समझ में नहीं आतके कैसे शुरू करूँ इसमें इतना सुचने की क्या जरूरत है उसके होश में आने से पहले हम हमारे बच्चे को उसके पास रख देंगे और कहे देंगे कि यही तुम्हारा बच्चा है सुनिये लिटा होश में आने के बाद पूछेगी कि देरी आपका बच्चा कहा है तो हम क्या जवाब देंगे यही जवाब देंगे कि हमारा बच्चा मर गया यह आप क्या कह रहे है अरे यह सच थोड़ी है उसका दिल रखने के लिए कह देंगे हाँ कह देंगे लेकिन कितने दुनों तस जब तक उसकी सहत पूरी तरह ठीक नहीं हो जाए महीना लग सकता दस महीने लग सकते हैं तस साल भी लग सकते हैं कहना तो पड़े गई तेरो रहे लख्षमी यह सोचने का वक्त नहीं है अब लेजाये से मुझे कोई अत्राज नहीं है अभी तो हम यह कह देंगे कि हमारा बच्चा पैदा होते ही मर गया लेकिन बहुत गुजरने के बाद अगर हम यह कहेंगे कि हमारा बच्चा मारा नहीं था जिंदा है यह हमारा बच्चा है तो लोग हमारी बात का विश्वास करेंगे लश्मी हमारी ललीता जिंदगी और मौत के दोराए पर खड़ी है उसकी चिंदा करने के बजाए तुम्हें लोगों की विगर हरी है हाथ क्या चाने है लोगोंने मेरे दिल पर शब्दों की कैसे कैसे तीर चलाए है मुझे वो औरत कैसे रहे इसके कोक से उलाद की फजल ओग नहीं सकती मेरे साहे को भी मन हूं समझ से रहे आज पर सुमबाद भगवान ने उन लोगों को जवाब दिया कि लक्षमी बांज नहीं है वो भी बच्चे को जनम दे सकती है माँ बन सकती है आज उन लोगों के सामनी मैं अपने आउलाद को गोद में लेकर सार उठाकर चलने का मौका आया तो आप मुझे यह कहरवाना चाहती है कि मेरा बच्चा मरा हुआ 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 अब में माँ बनने के बाद भी आप मुझे बांज कहरवाना चाहती है सुनिए मैं अपना बच्चा हमेशे के लिए ललिता को देने को तैयार हूँ लेकि इसके बदले मैं सिर्फ इतने हैं जाती हूँ कि एक बार दुनिया को पता चल जाए कि मैं बांज नहीं हूँ मैंने इस बचो जननी दिया है और इस बचे को मेरे ही मिले नहीं! यह लिगी हो सकता हुआ! बच्छे को नाम तुम नहीं लालिजदा देगी और लेलिजा के साथ साथ दुनिया भी यही समझाईगी कि इस बच्चे को जलम तुमने नहीं लेलिजा रे दिया है नहीं, यह मुझे नहीं होगा मैं आखरी बार तुमसे बिंति कराऊ लक्षमी मेरी बात मान लो तुम्हारी हाँ से वो जी जाएगी और तुम्हारी ना से वो मर जाएगी आपको क्या पता कि दुन्या ने मुझे कितना सताया आपके बारे में क्या क्या कहा कि लक्षमी को बच्चा नहीं होता तो उसमें पूरा दोश लक्षमी के नहीं उसके पती भी उसके जिम्मदार हैं मैं अपनी बच्चे को दिखा के उन लोग का मुप बंद करना चाहती हूँ और करके ही रोख मैं बाप बन गए लेटे को बच्चा हुआ है हाँ बाप बच्चा है आउना आउना मेरे साथ आउ देखो बाप बाप मुवारक हो बेटी मैं लेटे बाप बाप लेटे करना लेटे है आउना पाप लेटे को बचले को बचले इंगे हाँ बज़ता बाभी जिवाल के पुर्णय के अभाई पुर्णय के अभाई अभाई एके लगाई डरस में हाई एक ले हिसर खु़े ले हाई इसे भगवान की मरसे कहूं या तक्दिर का सुन मेरी समझ में नहीं आता है जली ताकि गोध सुनी रह जाती और भगवान तुमारी गोध भरतेता तो मुझे बिल्कुल दुख नहीं होता भावी क्योंकि मेरी नजरों में पालाज से जदा तुमारे आस्मों की कमत है तुमारी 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 तुमार तुम भी आज कल की मौडन लड़कियों जैसे हरकंते कर रही हो मौडन लड़कियों जैसे क्या मतलब मतलब यह मैंसाब कि आज कल की लड़कियां बच्चे को अपना दूद पिलाने की बजाए बोतल से बाजारी दूद पिलाती है ताकि उनकी खुबसूरते में कोई फर्ख ना जाए तुम भी वैसा ही कर रही हो अगर बच्चे को सेहत मन चाहिए तो उसे मा का दूद पिलाना चाही है सब्जी चानती हूँ लेकिन इमेरी किसमत में लिखा ही नहीं तो मैं क्या गरूआ या कि मैं कि पैली में कमवान थी की спcej पीदा होने के बाद कून और कमी होगे मैं ज्यादा कमजोर होगे इसलिए इसलिए दूद बनता ही नहीं सॉरी मुझे बालूब नहीं था लेकिन इस मामले में दीदी बड़ी महान है भगवान ने उनका अपना बच्चा उनसे छीन लिया लेकिन वो किशन को अपनी उलाद से बढ़कर प्यार करती है और जब वो किशन को प्यार करती है तो उनकी ममता छलक उठती है और साथ ही उनकी सीने से किशन के लिए दूद भी छलक पड़ता है भारतिय नारी की जो परंपरा है वो सारे गुण और ममता दीदी में है इसमें क्या शक है कशन का बच्चा जिन्दा होता लेकिन ये बच्चा देखिए पेड के फल और समंदर के नमक का क्या संबंद मगर जब वो दोनों एक जगा मिलते हैं तो एक नई बात पैदा हो जाती है इसी तरह मैं और दीदी दोनों ने बच्चे को जनम दिया लेकिन दूद पिलाने का सौभा के सिर्फ दीदी को मिला अच्छा ज़र बच्चे को संभालो मैं देखकर आती हूं दीदी ने खाना खाया है नहीं तुमसे मिलकर ना जाने क्यों अरे बच्चों कहा लेकर जा रही है दीदी के पास क्यों ओ हो दीदी की गौद में जाके फॉरंस हो जाएगा ललिटा तुम्हारे बच्चे को मेरे पास छोड़ कर क्यों जा रही हो चलो वहिए ले जाव इससे नहीं नहीं दीदी सारा दिन से गोद में लादे लादे मेरे ज़र दोने लगा है अब मुझे से और नहीं उठाया जाता आप ही इसे अपनी पास लादो ना ला तो ठीक है लेकिन आचाहना काधी रात में उठकर रोने लगे दूद मांगे तो नहीं नहीं दीदी यह नहीं उठेगा आपके पास तो मज़े में सोता है उल्टा मुझे ही रातों को परिशान करता है अब अब देखे न वैसे ही कमजोर हूँ कुन की भी तो कमी है अगर मैं मर गई तो किशन को कौन संभालेगा ललिता खबरदार जोएसे मन हूँ शब्द मुझसे निका ले तो मारे तेरे दुश्मन जाओ जाकर सोजा मैं बच्चे को सुलाती हूँ जाओ कुई मां मेरी कमर टूटी जा रही है मेरा सर फटा जा रहा है दिमाग पंकी की तरह चक्रा अरे क्या हुआ दर्दे दिल दर्दे जिगर दर्दे सर दर्दे कमर तुमें ही टरो मैं डॉक्टर को लेकर आता हूँ क्या मतलब पुद्धू मतलब ये कि दिदी की तरह तुम भी धोका खा गए यही नातक करके तुम्हें बच्चे को दिदी के पास छोड़ाई हूँ बच्चा छोड़ा यो ठीक है लेकिन भाबी के सब नातक करने की क्या सब्वत्त वैसे माफ करना तुम एक बच्चे के बाप तो बन गय हो लेकिन खुद किसी बच्चे से कम नहीं हो इतना भी नहीं स कर दोड़ाई है हुई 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 सुनरी मेरी पहना नुका मैं चमेली सबील मेरी पहना सुनरी मेरी सहेली वन्ना फूर गुलावता तु चंसा मेरी तु चंसा मेरी सुनरी मेरी तेहना वन्ना सोई अकिया मीचे जुराँ जुली आगे पीछे पुन्ना सोई अखिया मीचे जुरा जुली आगे तीछे आगे तीछे चामे वाएं दुन्ने की हम तो दो माएं अगिया दन की मर्सा से ये सुने पर हवें थे पुन्ना फूल गुलाब का ये चंता मैं चमे ली चंता मैं चमे थे सुने मेरी सेली अन्ना फूल गुलाब का ये चंता मैं चमे ली सुने मैं चमे थे सुच्छे मजर पवन पुरवईया मुन्ना तो है प्रिशन कदीः उन्ना तो है प्रिशन कदीः मुन्ना फूल गुलाब का ये चंता मैं चमे ली तो चंता मैं चमे थे सुने मेरी सेली सुन्ना फूल गुलाब का ये चंता मैं चमे ली तो चंता मैं चमे ली मुन्ना बाइब ली तो में खुलाब का ये थी तो मुन्ना बाइब ली तो बाही बाही तो करता है तंग मुझे तरिपता है त्यों अभी यहां का सूथ पिलाया और बता तुझ को क्या दूँ जा चुप्चेशे सोगा मेरे साथ कर अज़ के लिए में मुनने की माँ कोई बुलगन नहीं लगेली मुनना फूर गुलाता तु चंपा में जमेली संडरे मेरे पहना सुनरे मेरे सहेली मुनना फूर गुलाता तु चंपा में जमेली कर दोग्रु अ है यहां बैट हर। बहुत से लोगों को यह ने इंछादी के बाद जीवन कैसे बिता बैदा बाद में पच्टाते हैं मुझको यह लफडाने चाहिए तो अपन पहले इसकी रियसल करने तो बता शादी के बाद सबसे पहले तू क्या करेगी घर चलाओंगी घर में तो क्या नाथाश्रम चलाएगी यह तो मुझको मालूम है घर कैसे चलाएगी उदार लेके चलाओंगी कार्या तू कर लेकी तो कांसे नहीं बाद करेगी सुब्हाइब हुड कर तू क्या करेगी इस अपने लेकर किया करेगी। काम की बाद बोल सुबह उटके मैं भगवान को परणाम करूंगे मतलब मुझको छोड़ देगी क्यों आरे बेवकूफी के फूल की पती पती शादी के बाद परमेशुर होता है सबसे पहले तुम मुझको परणाम करना हां समझ गई उसके बाद क्या करेगी उसके बाद जब ख्र jun jun ौशव, थे मुझक आने के बाद मुझक ख्यों ख्रोयी कंगें लौत चरणाम क्यों नरुइरीक क्यों की कांड़ hon बस्तिकिता है सबस्तवर होताओं अर conversations आने के बाद क्या करेगी सबस्त्त बाद मेरे नारे बोस्त पतनानिके क्या करेगी था समझामध हो समझाता हूँ अपने एक नाड़क करते हैं मान ले कि तू एक मर्द है और मैं तेरी औरत तू कौन है मैं मर्द हूँ और मैं कौन हूँ मेरी औरत शाम को ठका मानदा पती घर पे आता है और अपनी औरत को आवाज देता है तो वो उसको कैसे बुलाएगा अरी ओ हरामजादी चुडैल उधर क्या फुसला मारके बैटी है इधरा एक ती नहीं मैं ठका मानदा आया हूँ आयराम कितने ठके मानदे लग रहे हैं शरीर से भी चररर की आवाज आ रही है ऐसा कौन सा काम करके आये हुजी ऐसा क्यों पूछ रही है खाना पकाया या नहीं कलकी बासे खिचरी है परसों के डाल पड़ी है ज्यादा खराब नहीं हुए पड़ोस का कुता उसमें मुझ मारके गया है कहो तो गरम करके लादू तो मेरी बीवी है या मैं तेरी बीवी हूँ कोई काम नहीं करती निया बिचारा थका मांदा घर आया है न खाना पकाया न खाना खिलाया न बिस्तर बिचाया चलो उठ पत्ती बनकर और इदर आके जड़ा मेरे पैर दवाज चाल इतने साल हो गए मेरे सेट की शादी को एक बार भी उसकी बीवी ने उसके पाव इस तरह नहीं दबाए नालाय को प्यार करना ही आता ना सिर्फ मिलावड करना जानता है मक्षी चूस खंजूज उल्लू का प्था चला हूए करेला गला हुआ केला ख़ड़ी चोटी वाला शला हुआ पिलपिला कर बुजा इर्ध case पापी सला हुआ कड़ू जाल लेक नर्ण कूँ अर्य उसे भागने क्यू दिया हरामी को पटक पटक के मारना था वह पटास किलो का आदमी एको खाली थेरीनी जो पटक पटक के मारता और तुम्ने मुझे दम छोड़ा काया जो पटक के मारता काली रुमाल उठाता हूं तो मेरी साथ फूल जाती है अच्छा है सुना बहुत थक गया हूं तुर अब पैर दबाऊना क्या मेरे दबाऊ शरम नहीं आती देखाने मेवालाल अपने माशुका के कैसे पैर दबा रहा था चलो अटो हाँ चलो शुरू हो जाओ लाना थे हम जैसे मर्दों पर पीजी के पर जी जा जी क्या मैं अंदर आ सकता हूं मैं इसके पैर गी रेखा देकर इसकी तकदीर बता रहा था मुबार्खो जी जा जी लडिता को यानि कि लड़का पैदा हुआ है है भगवान हमारी तीरत यात्रा बेकार नहीं गई चफल हो गई लेकिन भाया वो हरामजादी महनुस लक्षमी भी तो गर्ब से थी उसका क्या हुआ उसका बेचा तो पैदा हो थे यानि के मर गया अरे क्या हुआ इस खुशी के मौके पर ब्रोके रही है हमारी सारी पूजा आप तीरत यात्रा बेकार गई तुम्हारा बच्चा मर गए जुनकर बहुत दुख हुआ एक तो इने बरसो बाद बच्चा हुआ वह भी अपराज उठाकर ले गए देखिए जो भगवान की मर्जी होती है वही होता है मुझे पंचायत की मीटिंग में जाना है आप लोग अपने नवासे से मिल ली ची ललीता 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 अज़ा मेरी नवासे को बचाँ वह जिर्दा नहीं बचेगा बचाँ बचाँ यह बंदर रेखा क्यों बचाँ की तरह घरा फाल के चिला रही है मकान जल गए यह अग लग गई है मकान नहीं मेरा दिल जल रहा है यह मनुस अरथ हमारे बच्चे को अफना दूद पिला रही देखो मा तुम लोग फिला गई यहां और आते ही अपने नादक शुरू कर दिया और कोसमे दाने शुरू कर दिया अब क्या हुआ जो इतना चिला रही हो अरे यह पूछो क्या नहीं हुआ अच्छा बोलो क्या नहीं हुआ अरे देख वो मनुस वो नागिन वो बांज हमारे बच्चे को अपनी जाती का दूद पिला रही है काली में ही सीधे मूँ बात करो दूद पिला रही है तो इसमें क्या बुराई है अजीब बेओको फ्लरकी है इतने वर्षों तक यह आरत बांज रही इस साल इसने एक बच्चे को जनम दिया और यह नागल खुद अपने बच्चे को खा गई और आज यह नागल हमारे बच्चे को अपना जहर पिला रही है मा मैं फिर कहते हूं खबरदार जो दीदी के खिलाफ एक गलत चब अपने मूँ से निकाला तो वो देवी है और देवी का दूद तो एक तरफ अगर वो मेरे बच्चे को जहर भी पिला दे तो वो उसके लिए अम्रित बन जाएगा चमझे तुम दोनों बहुत दिनों बाद यहां आए हो इसलिए मैं तुम्हारे आगे हाथ जोडती हूं इतना भयानक अभाद मैं आपका अपमान नहीं कर रही हूं बलकी यह घर, जो इक मंदर समान है उसका अपमान करने से रोक रही हूं ठीक है जाती हूं लेकिन जाने से पहले एक बाद कहे देती हूं इस मनूस ने बच्चे को हाथ लगाया, उसे अपना दूद पिलाया, मतलब इसने अपनी बुरी नजर का बच्चे को शिकार बना दिया, अरे अपना बच्चा हरप कर गई तो तेरे बच्चे को क्या छोड़ेगी, देख लेना एक दिन बच्चा उल्पिया करेगा, खून की कोई इलाज नहीं होगा, तीके शिराप और बुरी नजर का कोई इलाज नहीं होता, और एक दिन बच्चा माज जाए बस्ता कि जमें पाट्यार आएगे, माँ तुम जाती हो कि धक्के देखे बाहर निकालो, चोड़ा, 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 मुझे, उठा बच्चे को, न मैं बच्चे को कुने मे लेना चाहिए, आपको मेरी कसम है ले、 बच्चे को, मेरे बात मानो, हिद्मत करो, बीडि अपना दुख पिला दीडि, कै मैं चैनल हो chemical है लर भॉ i कोई भी किसान अपनी जमीन नहीं बेचेगा खरीदने वाला चाहिए इस गाउं का हो या दूसरे गाउं का किसान के लिए उसकी जमीन ही उसकी माह होती है और कोई भी इनसान अपनी माह का सौधा नहीं कर सकता जहां तक पुराने करदों का तालुक है उससे बचने के लिए सरकार ने बहुत से तरीके निकाले है इसलिए किसी की दौस में आकर या घबराकर अपनी जमीने मत बचना कोई भी माही का लाल आपके खुन पसीदे की फसल को अब छू तक नहीं सकता भायों एक खुशी की बात और है आप सबने गाओं के पंचायत में अपने अपने जमीनों के वास्ते बीज और खाट के लिए जो पैसे जमा किये थे उन सब का सामान आ गया है और वो सामान वाज़त के साथ विजए बाबु के गोदा में रखव होंगे और अगर भगवान ने चाहा तो जो हमने सबने देखे हैं वो भी नेख होंगे साले भाई तुम अंदर जाओ मैं वाज़ा के पैरा देता हूं ता कि कोई आना जाए चल्डी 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 बात अरसर यह के खोदान में चुवें बहुत होगे ना इसलिए उन्हें मारने के लिए अननलोग द्वा है राक वे ड्रडी प्ल्डी तु दु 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 दौ रिए तुमने इस गाओं को बहुत नुक्सान पहुंचाया है काफी बर्वादी फैलाई है लेकिन यह तुम्हारी आखरी कर्तुत होगी इस गाओं में आज तक पुलिस नहीं आई और हम नहीं चाहते कि तुम जैसे पाप्यों की वज़े से पुलिस इस गाओं में दाखिल हो इसलि कौन है कौन साला क्यों मुझे जीजा बूलकर अपनी बहन को काली दे रहा है जानना पाइचान जीजा जी सलाम मेरे पाउं पहले करा हाथ लगा के बहुत हो चुका पंचाथ वालो इनको इज़त के साथ गाओं की सरत का राजा दिखा दो तुम तो भी ज्यादा महान हो उंचाई से बिस्या पानी होगा तो तुमारे दिल में दूसरों के लिए प्यार का साकर मौजे हरा है इस गाओं को बचाने पर मैं तुम्हें बढ़ा ह्देता हूं और दंड़े पकड़ना लगाता हूं कि सच्चे का मूं काला नी जूटे का मुझे का बोल भाला विजय भाया की कोई भी नहीं है जाए विजय भाया की जाए दॉक्टर लिलवती यस मैं उझे चौदरी बोल रहा हूं अचानक बच्ची की तविए बहुत खराब हो गई है बहुशी का आलम है आखे तक नहीं खोल रहा है अब जल्दी आजाई प्लीज अच्छी बात है मैं आती हूं बहुत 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 देने बात लक्षमी तुमने बच्चे को क्या खिला दिया था कुछ नहीं तुम्हारी कसो मैंने कुछ नहीं खिलाया अगर कुछ नहीं खिलाया तो इसकी आलत कैसे होगी तुम मुझे इस तरह क्या देख रही हूं कुछ नहीं मन ही मन अपने तक तेर को कोस रही है कि मचा भाकन को इस मासम की प पांजिस्त्री, जिसका साया भी मन हुदे, सच के नहीं वो लोग, कि मैं ही कारण ही इसकी भीमारी का, और कोई कारण नहीं है दीबी, यह क्या नप्शना बखे जा रहा हूँ दोक्तर, आई दोक्तर, जब दोक्तर, जब दोक्तर दुए सबस्क करके कईये, बच्च को ने लाया, क्या? कब तेल की मालिश करके नहीं था इसलिए ऐसे ने मुमारी भी तकलीफ हो रही है बच्चा थोड़ा सा बड़ा होता तो कोई बात नहीं थी लेकिन इतनी चोटी से उम्र में निमोनिया कुछ कहा नहीं जा सकता पर मैं इसे इंजेक्शन देती हूं अगर तीन घंटे के अंदर अंदर फाइदा हुआ तो ठीक है और अगर नहीं हुआ तो अगर मेरे किशन को कुछ हो गया तो आप जानती है कि मैं विद्दा नहीं रह सकती लक्षमी जी तुम्हारी कुर्बानी तुम्हारे त्याग की भगवान की नजरों में जरा भी कीमत होगी तो इस बच्चे को कुछ नहीं होगा ये डॉक्टर नहीं एक औरत कह रही है लक्षमी लक्षमी दिरज रखो तुम बड़ी हो तुम इस तरह बरताओ करोगी तो ललीटा से क्या होगा जाओ जाकर उसे दिरज दो ला बच्चे को मुझे दो ललीटा तुम फिकर मत करो भगवान की देय से हमारे किश्म को कुछ नहीं होगा वो बिलकुल ठीक हो जाएगा लेकिन डॉक्टर ने तो कहा कि उसकी जान को खत्रा है बच्चे को अपना देखना एक दिन बच्चा उल्टिया करेगा खूं की उल्टिया उसे बुखार होगा लेकिन उसका खूव रही होगा और फिर एक दिन बच्चा उबर जाएगा मिल्त बज़र लाया कि झालत के आखकल ने झालत जिए बाखल हो गया कि घर रहेंगा तो वो जूर्फ घराऊने मेरा इसे आलत में उसे बाहर ले जाना खतरनाक है इसे ले जाने दीछी जब इसके मन में ये विश्वास बाइट गया कि बच्चा यहां रहने से ठीक नहीं होगा वह मर जाएगा तो इसे ले जाने है अच्छा है लल्ता इसे ले जाओ चल्दी जाओ रभी तुम भी जा उसका अक अरे बाबा तु ठैरा तु जा डॉक्टर शीरास को बला के ला जा हम पे भी हो जाए हम पे भी हो जाए तेरी महरवानी तु ने सब की मानी माता तु महान है ममता की पहचान है माता तु महान है ममता की पहचान है लेना तेरी शान नहीं देना तेरी शान है तूटन जाए आज ये तूटन जाए आज ये तेरी रीत पुरानी ओ देवी माता रानी तुने सब की मानी ओ देवी माता रानी तु में सब की मानी देवी माता रानी में तेरे बारे के मैंने दीपत दिन राज जलाए है किसलिए क्या वाता तूने मेरे हाथ जलाए है किसलिए क्या वाता तूने मेरे हाथ जलाए है सुनले माता तू मेरी सुन्ले माता तु मेरी यह जही कहानी ओजीवी माता राणी तोने सब की मानी ओजीवी माता राणी तोने सब की मानी तेरे मंदिर से हम खाली हात ना वापस जाएगे तेरे मंदिर से हम खाली हात ना वापस जाएगे तेरे मंदिर से हम खाली हात ना वापस जाएगे तेरे मंदिर से हम खाली हात ना वापस जाएगे अब यह कहीं नहीं जाएगा हमेशा हमारे पास रहेगा जाकर भाई और दीदी को खबर करतो कि किसन अब बिल्कुल ठीक हो गया है वो लोग परिशान होंगे अब तुम जाओ जल्दी अपने बच्चे के पास जाओ नहीं बभी अब हमारी क्या जरूरत थे किसन बिल्कुल ठीक हो गया हम वापस आना चाहते हैं लेकिन बभी तुम्हें एक बादा करना होगा कैसे बादा यही कि लेलिता ने बच्चे को यहां से ले जाते वक्त जो वेव को विकी थी वो तुम माफ कर दोगी अच्छे बादा माफ किया रवी जा कर बच्चे और लेल्दे के देखबाल करना और जब तक डॉक्तर इजादत नहीं देता महीं रहना जा मेरे भाई जाओ अज़ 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 सब मिलकर एक होने माला मिलावट राम जी गैरी के लिए हमारे चौधरी साब ने तमाम के लागर कर देने का आएलान किया है इसलिए हम सबने हैं कर लिया है कि बादी ज़ीर को अद्धर आपने बीवी बच्चे बिनको तो ला मुझे क्या लेना दना इसमें सारे गाउं की भलाई है बेवखूफ हो तुम गदेओ इसमें गाउं की नहीं तुम्हारी की भलाई है पहले वो खेद देगा बाद में हड़िप करके तुम सबको हेला थेगा अभें वह मिलावाटाम मुह समाल के बात कर विजय बाबु इंसान नहीं तो मैं कह रहा हूं अरे खाय का देवता है बीमाने चार सो बीज है पांदेबाद अबे चोजी साथ के खिलाब बोलना है काट जालो इसको काट जालो साले को तुकुले कर दो आज तो तेरे को छोड़ दिया अगर आज के बाद कभी कुछ बोला तो काट के फेक दूगा चलो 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 चुड़ दिया उनको उनको क्यों चोड़ दिया है मैंने तरह बचाने बोला तुबलता काट आपकी नियत की तरह कान भी खराब है आप तो खामगा भाग करागे मैं तो काट आपने उम्मिदों पर पानी प्र दिया काट आई नहीं मेरा मिलावट है और विजय ने अपनी चलागी से गाओं के सारे खेतों को मिला डाला अब देख मैं अपने दिमाग की मिलावट ते ऐसा गिरावट वाला आइडिया निकालूंगा कि इसके घर की बनावट बिगड़ जाएगी मैं कुछ समझाने से तू समझेगा भी नहीं आ जहां आया मेरी तरफ से पांच तुर रुपया धरमशाला में देदो मुबारएक हो मिलावट राम जी अरे आईए किस बात की मुबारख बात पर सुना है कि आप हमारी सहकारी खेती की मुहिम में शामिल हो रहे हैं और अपन लक्शा है U High-resid मेरी जमीन का वार मैं समझता हूँ कि हम लोगों को भी अपने खेतों के नक्षे बनवा लेने चाहिए जी बिल्कुल ताके हमारे मरने के बाद हमारे बच्चों में जमीन के लिए जगड़े ना हूँ मैं आपके सही रास्ते पे चला तो मुझे खुद सही रास्ता नजर आया मैं चलता हूँ आचा जीते रहो कि मैं पॉल्टी खा गए तुम्हारे विजे भीया ने गाउं को जो सबसे बड़ा तुफा दिया वस्साकारी खेती और तुम्हें जान को खुशी होगी कि मैंने भी अपने सारे खेत सुन लिया असरसुर जी ये काम करके आपने अपनी अकलमंदी का पत्वद्दी आये मैं का एक अकलमंद मैं तो बेवकूफी का बुझा हुआ बल्ब हूँ अकलमन तो तुम्हारे भाईया हैं, जिनोंने अपने सारे खेत देकर एक नए काम की शुरुवात की है अरे रवी भाईया, उन खेतों में तुम्हारे भी तो खेत होंगे ने को सब पूचिए बया के मुख्या नि digitally आध़े सभानेक्या में मख्यांने थे गांने इने bail ऑगवान से पूलना मैं उनके खिलाफ कुछ नहीं बोल सकता में उनको देउता समझता हूं कुछ बोलूगा तो मेरी जबान को चकरा जाएगी तू बोल ने लोग ऐसा कहते हैं कि विजय बाबू की तो अौलाद नहीं है लेकिन रवी की तो अौलाद है ना कल की किसको खबर कुछ उल्ट कि अध्यों को कोई काम नाम और शौरत के लिए नहीं किया लेकिन रवी बेटे मैं तुमारी बात से पूरी तरह सहमत नहीं हूं तुमारी बात रुपे में 60 पैसे सही है मगा 40 पैसे तरह गड़बड है मान लोकल गाउं की पंचाज का दोबारा एलेक्शन हुआ और उसमें अध्या कारी तरीका कैंसल कर दिया तो तो क्या हुआ अपने खेट वापस ले लेंगे ऐसे कैसे वापस लेंगे इतना आसान काम थोड़ी इतना तुम समझ रहो जब सारे खेटों की हदें तोर दी जाएंगी तारे खेट मिल जाएंगे तो पता कैसे चलेगा तुमारा जानेंगे जिसे इसी लिए सेज जी ने अपनी जमीन देने से पहले उसका नक्षा बना कर अपने पास रख लिए अब मेरे बाद मेरे खेट के वारिस तुम बनोगे ललीता बनेगी मगर तुम अपने खेट कैसे पैचानों के कहां से कहां तक है को जवाब बाब जी आप ख जाने के लिए दुनिया में इंसान आया चले जाने के लिए है कि नहीं है जैसे आज सेज जी जिन्दा है कल लुड़क के मर जाए तो मिशाल दी है बच्चे के बारे में सोचो कल तुमारा बच्चा बढ़ा होगा उसे खेती बाडी के लिए जमीन के जगोत पड़ेगी तो कौन से जमीन पे खेती बाडी करेगा किस समांगे अपनी जमी आप भी कैसी बातें करतें सेड़ जी सीदे वजे भाईया के पास नहीं जाएगा जाकर पूछेगा ताउदी ताउदी मेरे ठेट तॉन पे अब हो खच्चार जी इसका बेटा वीजे भाईया के लिए पोते समान होता है और पोता कि आपने दादा से वफादारी से फर्मा बर्दारी से ये पूछो कि भाईया मेरे बच्चे कहां से कहां था कि बस नहीं होगा क्यों कि मैंने अपनी जिंदगी में आज तक बड़े भाईया से कोई सवाल नहीं किया तो सवाल कर नहीं कि जरूरत क्या है मैं दो शब लिग देता हूं तुम सब्सक्राइब कर तो है वह मुझे पूछने से बत्तमीजी होगी लिग कर पूछने भी शराफत है जा जा तुलिग देता है और क्या है विजे भाईया को बड़े खुशी होगी कि तुमने इतनी मामूली सी बात भी उन से सीधे जाकर नहीं पूची खट के जरी पूची आ अब चाही का जाकर चेंड़ कर जिए दिए अरे वह मैं हुना अब लिए दर रशाफत कर जड़ित आई शाबाश चल लिए लख्ष्मी लेख्ष्मी कहा हो तुम अरे क्या हुआ अभी तो घर से खुशे खुशे गए थी तो आचाने की चिलाना क्यों तब ये तो अब जो मैं कहता वो सुनो तुम घर में जो जो जवरात है जो जो सोने चांदी पीतल के बरतन है वो सब लाग रहा रख दो जा हाँ रख दूगे लेकिन बात क्या है ये देखो पड़ो इस तो इसमें इतनी नाराज की क्यों तुम्हारे छोटे भाई ने सिर्फ इतना ही पूचा कि मेरे खेट कहां से कहां तक है पूच लिया ना अपने मन की बात अपने बेटे के नाम पर डाल कर पुछ जैसे उसका बड़ा कुछ भी नहीं उस एथान फरमश को नहीं मालूम कि उसे हमने अपने बेटे की तरह समझ रहा है वो देरसल वो देरसल हमारा बेटा है लेकिन ये बात उसमें खुद तो नहीं पूछी ना खत किसी और ने लिखा है उसमें सिर्फ दस्ताखत किये हैं सिर्फ दस्ताखत किये मेरे खेट कहां से कहां तक है या मेरी जाइदात का बटवारा कर दो, दोनों एक ही बात है, कोई फर्क नहीं है, लश्मी, हम दोनों भाईयों को जुदा करने, या हमारी जाइदात का बटवारा करने में, हमारे दुश्मन आज तक नाकाम रहे, लेकिन आज, आज मेरा अपना ही भाई कानया में गया, इसक तो बड़ा भाई उसे कुछ दिये भी नहीं सब कुछ हड़प कर गया मैं ये बटवारा उसे अकले बुलाकर नहीं करूँगा बलके गाउं के बड़े बुजूर्गों को बुलाकर उनके सामने करूँगा मैं गाउवालों के सामने सारी चीदे दो इस सो में रखतूँगा और उसमें से एक इसा उसे चुनने के लिए कहूँगा जाओ लक्षमी जाकर साह सामन लियाओ एक एक चीद लाना यहां तक यह पानी पीने का गिलास भी मामा तूप ये क्या कर रहे हो कुछ नहीं अपनी भांजी के बच्चे से खेल रहा हूँ ख़वार्दाक ये क्या मज़ाक है मुझे इसे ले जाना का मुझे जल्दी जाना है तो जाओ ना तब तक मैं इसको सभालता हूँ लेकिन जहां तुम जा रही हो ना वहाँ जाकर सिर्फ मेरा मामला सबाल ना हाँ क्या मतलब मतलब ये कि तुमने रवी को बटवारा रोकने के लिए भेजा है अब तुम खुद वहाँ जाओ और बटवारा करवाओ क्या पकवास कर रहे हो पकवास नहीं कर रहा हूँ बलके ऐसास दिलवा रहा हूँ के बटवारा करवाओ औरना तुम्हारे इस बच्चे को 200 में चीर कर इसका बटवारा का ढालूगा तुम मेरे बच्चे की जान ले लोगे और इसकी जान के बढ़ने तुम चाहते हो मेरे आद्वियों ने तुम्हारे उस सुर्ट से सुन्दर घर के तमान देवी देवताओं को गोली के निशाने पर रखा हुआ है अगर रवी ने बटवारे से इंकार कर दिया तो सबसे पहले तुम्हारा बड़ा देवता उड़ा दिया जाएगा उसके बार लक्ष्मी देवी भार दी जाएगा हो सकता है तुम्हारा रवी भी बार दिया जाएगा तुम्हारे एक बटवारे को रोकने के लिए कई जाने जाएगी तुम्हे पाप लगेगा इसलिए जाओ फॉरण जाओ और वहां से तुमान जेवराद हीदे जुहरा रुपए पैसे लेका सीधा मेरे पास आओ तब तक मैं तुम्हारे इस नरम चूजों को अपनी इफादत में रखूँगा जाओ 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 यहां से यह क्या है यह बचा का ने जा रहा है अरे इसी बच्चे के बल्बूते पर तुम्हें विजे के घर का बटवारा करवाओंगा अपनी बेज़ती का बद रहा करता हुआ जिस तरह वक्त आने पर तुने मुझे पहचाने संकार करता हूँ करता हुआ लक्षमी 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 जी तो फामार रख देया ना हाँ तुनो ये गहने क्यों पेन रखे है उताव इने अ जो ये जब में तुम्हें व्यक्त रखा है कि विए जब कर लाया था तब तुम्हारे गले में पीला धागा था उतार इसे लिए जोश करएव में उतार इसे पीजे बेटे, तुम ने हमें बुलाया है? हाँ रवी चाचा, मेरा छोटा भाई रवी, जाइदा का बटवारा चाहता है रवी और जाइदा का बटवारा? नाउज बिल्ला मिल्जालिक, बेटे तुमे कोई खलत फिरम हो योगी रवी ऐसा सोच भी नहीं सकता मैं सही कह रहा हूँ रहीम चाचा रवी बटवारा चाहता है उसके इलावा और कौन है जाइदात का दावेदार आव भाई रवी आव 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 तुझे तुम्हारा खत मिला पढ़कर बहत खोशी होई खत में तुमने सिर्फ इतना लिखा है ना कि तुम सिर्फ यह जानना चाहते हो कि तुम्हारे खेद कौन से हैं कहां से कहां तक हैं और वो भी किशिन के लिए लेकिन मैं तुम्हारा असली मतलब समझगिया अच्छी तरह समझ बहिए मैं जानता हूं कि वह खशची क्यों लिखा किसके इशारे लेकिन कुसूर तुम्हारा नहीं है मैंने सारी जिन्द感 You तुम्हें अपनी तरह चलना सिखा कभी तुम्हें खुद अपने आप से फैसला करने का मौका नहीं दिया इसलिए दोश मेरा है यह दखो मैंने सारी जाइदा दोशो में बाड़ दिया है लेकिन भाया मैंने यह सब कब मागा मेरा यह मतलब बिल्कुल नहीं था मुझे बेवकुफ मत बना तुने तो सिर्फ कॉलिज पड़ा है मैंने जिन्दगी पड़िया जिन्दगी आओ भाया देख लो मैंने घर की तवाम चीजे दोशो में बाड़ दिये अच्छी तरह देख लो आज अपने सरपंच को गुस्से में एक हिस्सा दो इससे नजर आ रहे हैं रहीम चाचा आप ज़रा जाकर उनकी पतनी से तो पूछिए लक्ष्विन बेटी ये पहले कुछ समझ में नहीं आ रही है ये दो हिस्से कहा है रहीम चाचा जब दो हिस्से होंगे तब तो आपको नजर आएंगे ना ये बात मेरे भी समझ में नहीं आ रही मैं उनसे पूछती हूँ सुनिए आप अटवरण ठीक भग से करवाना चाहते हैं ना हाँ यहां हर एक परेशान है आपने सारी चीज़ें एक जगह जमा कर रखी है किसी को समझ में नहीं आ रहा कि दो हिस्से कहा हैं दो हिस्से हैं जिनकी आखे हैं उनको दो हिस्से दिखाई देंगी और जिनकी नह तो इस्वा में से अपना हिसा चिन लो रहीं चाजा मैंने अपने भाई से कभी बढ़वारे के लिए नहीं कहा लेकन कुछलों के बहकाबं में आकर मैंने ये खत लिख दिया ये मेरा कसूर है अभी बैटे विजय बहुत समझदार इनसान है जरूर इस बात के पीछे कोई मकसद चुपा हुआ है जरूर रहिम चाजा भाईया ने वाकिछ सही बढ़वारा किया है एक बड़े भाई ने छोटे भाई के लिए एक तरफ जयदाद रख दी और दूसरी तरफ खुद को रख दिया और मुझसे कह रहे है किनमे से चुल लो इस राम अपने लक्षमन को एक और प्राश्चीत का मौका दिया रहे है जाजा एक और प्राश्चीत का मौका दिया है अरे यह क्या चीज है भाईया डून दुन्या की तवाम दॉलत अगर तुम्हारे मुकाबले में रख दी जाए तो मैं उसे ठुकडा कर तुम्हारे चब्लोंगा तुम्हार हूं जबपना सर तुम्हारे Ratak जो लिखा MINरे सकक़ा प्राश्चीत का मुझे जिरो कहीर मुझे तुम्हारे जाएंचार का मुझे कुर्ब लजफो कर दो pills रवान एषिए प्वाबी प्वाबी तर शूख रहा है यह जायदा सिर्फ मैरी है जिल्फजारें तो किसी को हिसा नहीं दूगी यह सिर्फ मेरा हिसा है बाबी यह मेरे सुहाख की दौलत है अपनी सुहाख को लेकर मैं हमेशे के लिए जा रहे हूं यह लेकिन मुझे चाहिए नहीं कोई भाई कोई रच्टदार मुझे सिर्फ दॉलत चाहिए जमीन चाहिए जिगर चाहिए ऐसे भाई तो कई मिल जाएंगे मगर यह दॉलत कहा मिलेगी अपना लो इस दॉलत को क्या पक्रियों तुम अपने होश में तो हो मुझे तुम्हारे भावी नहीं चाहिए मुझे दॉलत चाहिए दॉलत पास होगी तो दुन्या के बादर में भावी बाद मिल जाएंगे मैं समझाता तु पाप के किचड में पैदा हुए कमल की तरह है लेकिन नहीं तुने साबित कर दिया तुझ गलीज माबाप की जलील और किरुई अला रहे पर देख लिए तुम्हारा ये नाटक अब लश्मी और मैं सिर्व घरी नहीं बल्के गाउं चोड़कर जा रहे हैं ये सारी जायदा दो दॉलत तुम्हें मुबारक हो लेकिन वहां चाहिए ना तुझे दॉलत चाहिए जाना चाहिए तो ले यह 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 आपना को चृफचे कर बहुदें अपर करेए कर दोड़क और मेले करें मोगस मेंदा कई औरना कोई संनल गधर है तर लिए जायक के लिए मिंऐ छाघ्ञ लिता मिलाट रगा सकत Guillet अगर अगर मैंने कदम न उठा होता तो भायार दीदी को जान से मार दिया जाता हूँ हाँ कि अब दाना को यहा है मैं अपने बच्चे की खाति धंदोल जब्रात सब कुछ ले आया हूं ले लो इसे अब बताओ कहा है मेरा बच्छा अहां अभी बताता हूं अभी बताता हूं आप अधिया आप अधिया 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 लेकिन गांवालों के सामने मंदर में जो तुमने मेरी बेज़ती की थी उसका बदला यानि कि अभी बाकी है क्या चाहते हूं तुम तरफ इस नर्म चूजे की जान मैं मामजी मैं तुमारे आगे हाथ जोडता हूं मेरा बच्छा मुझे देदो तैदू क्या यानि के हिम्मों था तु ले लो नहीं ना मामजी मेरा दिल बहुत कमदोर है इसलिए अपना हाथ मत उथो वरना मेरा हाथ चूट जाएगा अगर मेरा हाथ जूड़ गया तो आपका बच्छा यानि के इस दुनिया से उड़ जाएगा इसलिए मेरी वेजूती के बदले मार खाते जो खाते जाओ और हो सके तो अपने आपको बचाते जाओ बचाते जाओ मीर अझा बच्छाते जाओ प्रश ने स्ँएन अः तोया तो चार मेर हाथ जाओ जाओ दिख कर दिर तरन Malstar अ कर दो हा अ कि अ कर दो कर दो द inbox कर दो कर दो फली नख क्र दो कर दो कर दो झाल हुआ हुआ बहाल हुआ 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 Vermont झूच झाँवाब मुझें तूच झाँचे उिल कुछ ही पुरो ! हर दो कि अ गट ऐू के गप अजया हुआ अजया हुआ टीड П проц fare फ Tenn औरे जाव जाने दाव ग WARाजी इपकार नाव जे घड़ो जे उराजी जाव जाव जूझे तूम ठेका होना? लाव मेरी लठी का जी जाजी बे? इस लठीजा मेटर दोटा लूगा अबे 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 वन अबे अबे जूट, अबे जूट, अबे जूट भया पिए आपकी ओलाद है आपका खूल है फिर इसे हमारे पास क्यों चोड़े जा रहे है मुझे अज सब कुछ बता दिया कर लोगा क्या तुम्हें जानती थी कि शेन आवारा बेटा है है आई साहब मैं सब कुछ जानती थी मेरा बच्चा मरा हुआ पैदा हुआ था किस तरह दीदी अस्पताल में मेरे कम्रे में आई और अपने बच्चे को मेरे उजड़े हुए पालने में डालकर अपनी गोद जाड़कर चली गई मैं उसक्ष में आचुकी थी लेकिन चुपचाप पड़ी रही तो फिर एक बात बताओ लेज़ता जब तुम ये जानती थे किशन हमारा बेदा है और जब किशन बिमार हुआ तो तुम उसे अपनी मा के घर क्यों लेगी अपनी मा के कारण जिसके मुझे गाले और कोस्मे किसे और कुछ नहीं निकलता सारी दुनिया किशन को हमारा बच्चा समझती थी अगर किशन को आपके घर में कुछ हो जाता तो लोग मेरी देवी जैसे दीदी का मजाग उडाते इन्हे बाज मनुस नजाने किस-किस नाम से पुकारते इसलिए मैं किशन को अपने साथ ले गई ताकि जो कुछ भी अच्छा बुरा हो मेरी ही गोद में हो सारा इर्दा मुझे पर आए इस देवी ने तेरी मर्तीवी बेटी की जिन्दगी बचाने के लिए अपना बचा उसकी कोद में डाल दिया और तू सारी जिन्दगी इसको गई देते रही मनुझ केती रही है सांने मेर तेरा लाप तेरा बदी अनिके मैंfood ड़े बेटा। आदमी को इंसान शैचान और भगवान में इस तरी का बहुत बढ़ा हत होता है यसी ये नुब का बहुत बबाध बना सकती है और वह चाहे तो उसे सुर्ट से सुन्दर बना सकती है उसका बहुत बड़ा हाथ होता है। और इंस्पेक्टर साहब अगर यह मेरा साला इस सारे फ़साद की जड़ है तो यह उस फ़साद की कीचड़ है और मैं उस कीचड़ का किरा हूँ हम सब को ले जाकर जेल में बंद कर दो मगराला गला कोठरी में रखना वना कैदियों को अपस में लादेंगे हम लोग मुझे भी माफ करता है चला है जाए जी मुझे भी माफ कर दो मैं अपनी जुबान बंद रखोंगे जाए जी के तरह से मैं तुमको माफ करता है बोला है ठीक है अगर तुम अपनी वच्छन पर कायम रोगी तो देखता हूँ माफ कर दू कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो हो ज दिखा चलमगर इसको बोलते हैं दोता माफ कर दिया जाए अपके बरस बरसों के बाद हो प्यारे करने का झाल झाल